नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Competition Community में। और आज हम लोग बात करने वाले हैं बजट के बारे में, बजट 2022-23। सबसे पहले बजट के कुछ कंसेप्ट को समझने की कोशिश करेंगे और उसके बाद फिर बजट के मुख्य मुद्दों बिंदुओं पे आ जाएंगे जिसमें निर्मला सीतारमण जी ने अपना बात कही है। वो दोनों बातें हम यहाँ आपके सामने में रखेंगे। सबसे पहले हम बजट के कुछ मुख्य प्रमुख बिंदुओं के ऊपर बात कर ले जो एग्जाम के क्वेश्चन बन जाते हैं। सबसे पहले जो बजट यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, है ना, वो आपके संविधान में किस अनुच्छेद में है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि आपके संविधान में बजट जो है ना 112 अनुच्छेद में है, 112। लेकिन लेकिन पॉइंट यहाँ पर यह है कि ये जो बजट शब्द का प्रयोग है वो आपके संविधान में नहीं है। तो आपके संविधान में क्या है, तो आपके संविधान में वार्षिक वित्तीय विवरण का प्रयोग है, एनुअल एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो यहाँ पर लिखा हुआ है ना, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, इसी को आप बजट कह लेते हैं। बजट दरअसल बजट शब्द का प्रयोग एक लैटिन वर्ड बगेट से हुआ है, जिसका मतलब होता है चमड़े का थैला। तो उसी से ये बजट शब्द को डिराइव किया गया है, ठीक है ना, क्योंकि पहले जो अमूमन जो है ना उसी तरीके के थैले में बजट के पूरे भाषण लेके आते थे, तो इस वजह से इसको बजट से बजट हो गया। लेकिन आपके संविधान में इसको एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट कहा गया है, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भारत में अगर हम बजट की बात करें कि भारत में बजट कब शुरू हुआ है, कैसे शुरू हुआ है, तो भारत में बजट की शुरुआत हम 1860 में देखते हैं, 1860 में। यहाँ पे लिखा हुआ है मैंने बेटा, हर चीज हिंदी इंग्लिश में लिखा हुआ है, आप परेशान ना होंगे, ठीक है। भारत में जो बजट की शुरुआत हुआ 1860 में, और भारत में बजट के जो पिता कहे जाते हैं या फिर फाउंडर कहे जाते हैं वो जेम्स विल्सन कहा जाता है, जेम्स विल्सन। तो भारतीय बजट के पिता भी इन्हें कहा जाता है, जेम्स विल्सन को 1860 में भारत में पहली बार बजट की बात की गई थी, पहली बार बजट को शुरुआत किया गया था 1860 में। यह क्वेश्चन एग्जाम में कई बार बनता है, तो प्लीज आप लोग इस क्वेश्चन को इग्नोर नहीं करेंगे, इसलिए मैं कुछ बेसिक्स पॉइंट को आपके सामने में रखता हूं, उसके बाद फिर हम बजट के ऊपर बात करेंगे। उसके बाद हम क्या देखते हैं कि स्वतंत्र भारत का पहला बजट, जो स्वतंत्र भारत का मतलब होता है कि आज़ादी के बाद जो भारत का पहला बजट हुआ था वो सिक्स ट्वेंटी सिक्स नवंबर 1947 को सन्मुखम चेट्टी द्वारा पेश किया गया था। अब इसको और अच्छे तरीके से समझे तो देखो, भारत आज़ाद हुआ है 15 अगस्त 1947 को, ये बात आप जानते हैं और आपने इतिहास में इसको पढ़ लिया है। तो 15 अगस्त 1947 को जब भारत जानते हैं, सॉरी आज़ाद होता है और आप ये बात जानते हैं, तो उसके ठीक कुछ ही दिनों के बाद, मतलब अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, यानी कि ठीक कुछ ही दिनों के बाद भारत का पहला बजट बनता है, जिसे हम प्रथम आज़ादी के बाद प्रथम बजट बोलते हैं। और वो सन्मुखम चेट्टी ने उस बजट को पेश किया था, उस बजट को पार्लियामेंट में रखा था। तो याद रखिएगा 26 नवंबर का डेट बड़ा इंपॉर्टेंट है और आप 26 नवंबर के डेट को ऐसे भी को रिलेट कर सकते हैं कि 26 नवंबर नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमने संविधान को क्या किया था, हमने संविधान को आत्मार्पित किया था, है ना। और 26 जनवरी 1950 को इसको हमने पूर्ण रूप से लागू किया था। ये पूर्ण रूप से लागू का डेट नहीं है, ठीक है ना, लेकिन 26 जनवरी 1950 पूर्ण रूप से लागू का डेट है, जिसे हम गणतंत्र के रूप में मनाते हैं। तो ध्यान रखिएगा 26 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस सन्मुखम चेट्टी ने आजाद भारत का पहला बजट पेश किया था। उसके बाद बजट के बारे में और भी पॉइंट है जो कि हम यहाँ पे आपसे बात करेंगे, उसके बाद फिर हम आगे बजट के ऊपर चलेंगे। बजट के बारे में और पॉइंट क्या है वो देखिए। बजट के बारे में क्या है कि जब अंग्रेज बजट पेश करते थे और चूंकि जो हमारे देश में परंपरा बनी हुई थी वो क्या था कि फरवरी महीने के, ध्यान रखना दो सारी बातें लिखा हुआ है मैंने, फरवरी महीने के लास्ट डे को, यानी कि 28 फरवरी या कहीं 29 फरवरी हो तो 29 फरवरी, यानी कि इसको हम ऐसे बोलते हैं last day of February month के इवनिंग में, यानी कि 5 बजे शाम में बजट को पेश किया जाता था। तो अमूमन जो बजट पेश होते थे वो 28 फरवरी को 5 बजे शाम में या 29 फरवरी जिस साल होता था 29 फरवरी को 5 बजे शाम में, ऐसा ही होता था बजट पेश। लेकिन जब यशवंत सिन्हा भारत के वित्त मंत्री बने और उस समय ज, आ, क्या बोलते हैं अटल बिहारी वाजपेयी जी हमारे प्रधानमंत्री थे, तो उन्होंने क्या किया कि बजट के भाषण को 5 बजे शाम से क्या कर दिया, 11 बजे सुबह, यानी कि सेशन का जो पहला आवर होगा उसमें कर दिया, यानी कि 11 बजे सुबह कर दिया। और यशवंत सिन्हा की इस परंपरा को आगे भी लोग बनाए रखे, चाहे वो मनमोहन सिंह जी की सरकार हो उसमें भी ये परंपरा बनी रही, और आगे नरेंद्र मोदी जी की सरकार है उसमें भी ये परंपरा बनी रही। तो ध्यान रखिएगा पहले बजट 5 बजे पेश होता था और फरवरी के अंतिम दिन में, यानी कि 28 फरवरी हो या 29, जो भी अंतिम दिन हो उस दिन, ठीक है। तो 11 बजे सुबह तो यशवंत सिन्हा ने कर दिया। अब फरवरी के अंतिम दिन को फरवरी के पहला दिन लेकर आने का श्रेय जाता है अरुण जेटली साहब को। तो अरुण जेटली साहब क्या किए कि फरवरी के अंतिम दिन जो बजट पेश होता था उसे फरवरी के पहले दिन पेश कर दिया। और फरवरी के पहले दिन से अरुण जेटली जब से इसको शुरुआत किए हैं बजट पेश हो रहा है। और आप जानते हैं कि 1 फरवरी को हमारा बजट क्या होता है, पेश होता है, न कि 28 फरवरी को, ठीक है। 1 फरवरी को 11 बजे दिन में बजट पेश होता है। ये बात भी आप अच्छे तरीके से समझिएगा। एक और चेंजेज है उसको भी अच्छे तरीके से समझिए। दरअसल क्या था कि 1920-21 में एकवर्थ कमेटी ने, और ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा है, याद रखिएगा, वीवीआई है, ठीक है। 1920-21 में एकवर्थ कमेटी के रिकमेंडेशन पे रेल बजट और आम बजट को क्या कर दिया गया था, अलग कर दिया गया था। रेल बजट और आम बजट को अलग कर दिया गया था, ठीक है, 1920-21 इक्कीस में एकवर्थ कमेटी के रिकमेंडेशन पे रेल बजट और आम बजट को एक कर दिया गया था, सॉरी अलग कर दिया गया था कि रेलवे बजट अलग से पेश होगी, आम बजट अलग से पेश होगी। और ये बात आप जानते हैं कि ऐसा हुआ और काफ़ी दिनों तक ऐसा चलते रहा कि रेलवे का अलग से बजट निकलता था और आम बजट अलग से निकलता था, ठीक है ना। और रेलवे के बजट में कितने सारे घोषणाएं होती थी, ये होती थी, वो होती थी, मतलब रेलवे एक सरकार बनाने और बिगाड़ने के लिए पूरा एकदम आ, मतलब इतना ज़्यादा उसमें क्षमता था। फिर क्या हुआ कि सत्रह अठारह में विवेक देवरा कमेटी ने, ध्यान रखिएगा नाम एकवर्थ कमेटी और विवेक देवरा कमेटी, नाम जरूर रखिएगा। तो विवेक देवरा कमेटी ने क्या किया कि रेल बजट को आम बजट से क्या कर दिया, मिला दिया, यानी कि एक कर दिया, समाहित कर दिया। और अब रेल बजट और आम बजट एक साथ ही पेश होता है। फिर से बताऊं कि एकवर्थ कमेटी ने इसे क्या कर दिया था, अलग कर दिया था, ठीक है। और विवेक देवराय कमेटी ने क्या किया, इसको साथ कर दिया। किसको अलग किया था, रेल बजट को आम बजट से। किसने अलग किया था, एकवर्थ कमेटी ने। और विवेक देवराय कमेटी ने क्या किया, रेल बजट और आम बजट को मिला दिया। और तब से रेल बजट और आम बजट एक ही साथ क्या हो रहा है, डिलीवर किया जा रहा है। और आपने इस बार भी सुना होगा, आप लोग इससे पहले भी सुना होगा, आपने क्या देखा होगा कि रेल बजट और आम बजट को एक ही साथ समाहित कर दिया गया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत का वित्तीय वर्ष तो आप जानते हैं अच्छे तरीके से, तो इसके बारे में बताना नहीं है। हाँ, कुछ कुछ ऐसे फैक्ट्स हैं जिसके बारे में थोड़ी सी चर्चा कर दे कि भारत का पहला प्रधानमंत्री जिन्होंने बजट प्रस्तुत किया था तो वो जवाहरलाल नेहरू थे। हालांकि ये पहले प्रधानमंत्री थे तो बजट पेश करना वित्त मंत्री का काम होता है, लेकिन इन्होंने बजट पेश किया था, ये पहले प्रधानमंत्री के रूप में इनको जाना जाता है, जवाहरलाल नेहरू को। उसके बाद अगला पॉइंट है, कुछ स्टैटिक्स पॉइंट है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं कि बजट से पहले जो आर्थिक सर्वेक्षण प्रस्तुत किया जाता है हर साल, ठीक है, हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा the economic survey is presented before the budget, economy survey, ठीक है। तो इकोनॉमिक सर्वे ठीक बजट से एक दिन पहले प्रस्तुत किया जाता है इकोनॉमी सर्वे। और इकोनॉमी सर्वे में होता क्या है वो हम बताते हैं। तो जैसे मान के चलो कि अभी दो हज़ार बाईस दो हज़ार तेईस का बजट को पेश किया गया, ठीक है, 2022-2023 का बजट पेश किया गया, बजट, ठीक है, हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है बेटा। तो इकोनॉमी सर्वे किसका होगा, तो अगर इकोनॉमिक सर्वे की बात करें, इको सर्वे की बात करें तो ये होगा 2021 2022 का, ठीक है। यानी कि इस साल में सरकार ने क्या खर्चे किए, क्या देखो इसमें सब क्या होगा, एक्सपेंसेस भी होगा, इसमें इनकम भी होगा, इसमें सरकार के डेवलपमेंट का परसेंटेज होगा, डेवलपमेंट की बात होगी, डेवलपमेंट कैसा, area wise, area wise, area wise. अगर आपने कभी भी इकोनॉमिक सर्वे को अच्छे से देखा होगा, कभी भी इकोनॉमिक सर्वे को अच्छे से देखा होगा, तो आप उसमें क्या देखेंगे कि एरिया वाइज उसके सारे डेटा और उसके सारे डेवलपमेंट की बात किया गया है। यानी कि कृषि, मैं एक एरिया की बात, कुछ एरिया की बात बताऊं, जैसे कि एग्री, अगर एग्रीकल्चर की बात करें तो उसके जो डेवलपमेंट है, उसमें जो फसलों का उत्पादन है, कितना वृद्धि हुआ, कौन से फसल का कितना परसेंटेज वृद्धि हुआ, किस राज्य का सबसे ज़्यादा योगदान रहा, ऑल टोल्ड एग्रीकल्चर का क्या वृद्धि हुआ, किस तरीके से पिछले साल से कंपेयर किए, कहाँ लैग कर रहे हैं, सिंचाई में कितना हम लोगों ने सुधार किया, फर्टिलाइजर्स का क्या योगदान है, या फिर पेस्टिसाइड कितना यूज करते हैं, कितना ऑर्गेनिक खेती किया जाता है, ये सारी कहानी आपको एक एग्रीकल्चर के आ, आ, सब क्या बोलते हैं टॉपिक में मिल जाएगा। अगर इंफ्रास्ट्रक्चर की बात हो गया तो सड़क अगर अलग से आ गया तो सर कितना सड़क बनाया गया, कितना नेशनल हाईवे, कितना स्टेट हाईवे, कितना प्रधानमंत्री ग्राम सड़क बनाया गया और किस तरीके से उसका डेवलपमेंट किया गया, कितना सड़कों को पुनरुद्धार किया गया, ये सारी कहानी। उसी तरीके से रेलवे का कितना ट्रैक बना, कितना ट्रैक प्रपोजल में है, कितने ट्रैक को विद्युतीकरण किया गया, कितना ओवरब्रिज बनाया गया, कितना अंडरपास बनाया गया, ये सारा कहानी आपको अवसंरचना यानी कि इंफ्रास्ट्रक्चर के टॉपिक में मिल जाएगा। अगर इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं होगा तो रेलवे का अलग से चलेगा, ठीक है ना। उसी तरीके से शिक्षा, अगर एजुकेशन का अलग से टॉपिक मिलेगा आपको इकोनॉमिक सर्वे में, तो एजुकेशन में ए, आ, क्या नामांकन दर है, कितना बच्चे नामांकित हुए हैं, किस तरीके से हमारा एजुकेशन का डेवलपमेंट है प्राइमरी लेवल पे, सेकेंडरी लेवल पे, हायर लेवल पे, यूनिवर्सिटीज़ के लेवल पे, कितना बच्चे के कहाँ एडमिशन ले रहे हैं, कितना बच्चा कितना स्कूल छोड़ के जा रहा है, ये सारी कहानी एजुकेशन को लेकर के आपको उसमें मिल जाएगा कि गवर्नमेंट क्या स्टेप ले रही है, क्या योजना चला रही है, ये सारी बातें आपको। तो इकोनॉमिक सर्वे जो होता है ना, इकोनॉमिक सर्वे की जो हम बात कर रहे हैं, ये सारा इकोनॉमिक सर्वे की बात कर रहे हैं, वो गवर्नमेंट के पिछले साल का यानी कि इक्कीस बाईस में जो भी चीज़ें गवर्नमेंट ने किया है उस सब का डेटा वहां पे आपको मिल जाएगा। चाहे वो डेटा फाइनल हो या ना हो, वो डेटा देगा और लिख देगा कि पुनः अनुमानित डेटा, यानी कि पहले तो अनुमानित और फिर पुनः अनुमानित, री उसको एज्यूम का डेटा देगा, लेकिन डेटा वो जरूर देगा। तो ध्यान रखिएगा, इकोनॉमिक सर्वे में आपको गवर्नमेंट के जितने भी किए गए काम होते हैं वो सारा उसमें आ, लिखा हुआ होता है। और 500-600 लगभग पेज का इकोनॉमिक सर्वे है, लगभग 500 पेज का इकोनॉमिक सर्वे है इस बार का, तो लगभग इतना ही होता है इकोनॉमिक सर्वे। और उसको पढ़ के उसके सारा डेटा आपको याद नहीं रह सकता है, तो उसमें से समराइज डेटा जो होते हैं ना उसी को आप कैरी करते हैं और उसी को current affairs में बना करके अलग अलग current affairs में उसको क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो हम इकोनॉमिक सर्वे को समराइज डेटा को भी आप तक डिलीवर करने की कोशिश करेंगे, लेकिन सबसे पहले बजट जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है उसके समराइज डेटा को जितना आपके काम का है उसको हम लोगों ने यहाँ पे आ, आ, क्या किया है आज के सेशन में रखा है, ठीक है ना। चलिए, तो ध्यान रखिएगा कि बाईस तेईस बजट होगा तो इक्कीस बाईस इकोनॉमी सर्वे होगा और इकोनॉमी सर्वे बजट से ठीक पहले निकलता है, ये बात भी आप समझ लीजिएगा। चलिए, सबसे ज्यादा बार बजट मोरारजी देसाई ने पेश किया था, मोरारजी देसाई ने सबसे ज्यादा बार बजट, ये दस बार पेश किए हैं, दस बारी, ठीक है ना। चलिए, और वैसे वैसे प्रधानमंत्री जो बजट पेश किए हैं प्रधानमंत्री रहते हुए थे, और जवाहरलाल नेहरू हो गए, इंदिरा गांधी जी हो गए, चरण सिंह हो गए, राजीव गांधी हो गए, ये प्रधानमंत्री रहते हुए भारत का बजट पेश किए हैं। तो ये पॉइंट है, खास करके मोरारजी देसाई से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कई बार पूछे हैं कि सबसे ज़्यादा बजट किसने पेश किया है, तो मोरारजी देसाई ने, और ये दस बारी बजट किया और भारत में सबसे ज़्यादा बजट पेश करने वाले ये कहे जाते हैं। चलिए अब हम लोग बजट करते हैं नए वाले बजट के बारे में थोड़ा सा बात। तो देखो यहाँ पर मैंने पूरा ब्लैंक रखा है, कुछ नहीं है। तो इसके पढ़ाने के दो तरीके हो सकते हैं। पहला तरीका ये हो सकता है कि या तो हम सीधे सीधे बजट के डेटा पर जाएं और आपको उसको समझाते हुए आगे बढ़ जाएं, या फिर हम कुछ कंसेप्ट आपको अलग से क्लियर कर दें और फिर हम बजट के डेटा पे और बजट के उस कंसेप्ट के हिसाब से उसको हम डिलीवर करें। तो जो पढ़ाने का जो दूसरा वाला तरीका मैंने बताया उसे मैं आसान और इफेक्टिव समझता हूँ अपने लिए भी, और मुझे लगता है कि अगर मैं एक ह्यूमन बीइंग होने के नाते और स्टूडेंट होने के नाते इस तरीके से समझना आसान समझता हूँ तो शायद आपको भी अच्छा लगेगा। और वो ये है कि पहले हम बजट के थोड़ा सा ओवरव्यू और कुछ कंसेप्ट समझ ले कि कैसे क्या है, उसके बाद फिर अगर बजट के चीज़ों को पढ़ना शुरू करेंगे तो हमें वो चीज़ें याद रहती जाएंगी और एक बार से रिवीजन भी हो जाएगा कॉन्सेप्ट का, तो वो हमेशा के लिए हमारा अपना बन जाता है। तो ये जो पॉइंट है, पहले कंसेप्ट समझाना और फिर बजट के ऊपर में आना, ये इसलिए मैंने इसको ब्लैंक रखा है। तो प्लीज़ आप हमारे साथ बिल्कुल अटेंशन के साथ बनिए और हम आपको पहले बजट 2022-23 को पढ़ा रहे हैं, ठीक है। कुछ कंसेप्ट को पहले आपके तक डिलीवर करेंगे, उसके बाद बजट 22-23 को हम यहाँ पे आपके सामने में रखेंगे, ठीक है। बड़ा बेसिक सा कंसेप्ट है, इसमें बहुत ज़्यादा हाई तौबा की बात हम लोग नहीं करेंगे। बस इतना है कि आप अपना कॉपी और पेन को निकाल के अच्छे तरीके से रख लीजिए, क्योंकि जो हम आपको बताएंगे वो आपको कॉपी में लिखना पड़ेगा, आपको पीडीएफ नहीं मिलेगा उस चीज़ का जो हम यहाँ पे बताने वाले हैं। तो प्लीज़ आप लोग इसको अपने कॉपी पेन पे लिखिएगा और हमारे साथ बनाने की कोशिश कीजिएगा, और मैं एक एक करके बात करने की कोशिश करूंगा। चलिए ठीक है, सबसे पहले हम यहाँ लिखते हैं बजट। सबसे पहले हम लोगों ने यहाँ पे क्या लिखा, बजट। जब हम बजट की बात करते हैं, ध्यान दीजिएगा बहुत अच्छे तरीके से, तो दो तरीके की बात होती है। एक तरीके की बात होती है, ठीक है, एक तरीके की बात होती है खर्चे की, और एक तरीके की बात होती है आमदनी की, ठीक है। एक तरीके की बात होती है आमदनी की। तो कैसा खर्चा और कैसा आमदनी, खर्चा और आमदनी यही बजट है। सिंपल तो यही है कि खर्चा और आमदनी, जितना आमदनी किए अगर उतना खर्चा किए तो बराबर में है, आमदनी से ज़्यादा खर्चा कर दिए तो नुकसान में है, और आमदनी ज़्यादा है खर्चा कम है तो प्रॉफिट में है, यानी कि सरप्लस में है, जिसको अधिशेष बोलते हैं। ये एक कॉमन सेंस है जो कि आपके अंदर डेवलप हो जाना चाहिए, और इस कॉमन सेंस को लेकर के आप बड़े होते हैं। खास करके हमारे भारत में है ना, दस रुपया ज़्यादा खर्चा हुआ और काम उस लायक नहीं हुआ तो कहते हैं कि अरे पैसा भी दस रुपया बर्बाद गया। कहने का मतलब क्या है कि जितना हमने खर्चा किया उस हिसाब से आउटपुट हमको मिला नहीं, तो इसका मतलब वो बर्बाद, इसका मतलब नुकसान, इसका मतलब डेफिसिट। ये बात आप जानते हैं। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ठीक है ना, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, हम लोग बात करते हैं थोड़ा सा रेवेन्यू के एक्सपेंसेस का और रेवेन्यू के आ, क्या बोलते हैं, रिसिप्ट का, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ पे हम लोग बात करते हैं रेवेन्यू, ठीक है, और यहाँ पे हम लोग बात करते हैं कैपिटल। मैं आपको बता दूं कि जो भी चीज़ें हम यहाँ पे आपके सामने में रख रहे हैं उसका हम एक गवर्नमेंट के द्वारा दिया गया जो डेटा है उसके साथ मैच भी करेंगे। जैसे कि यह है गवर्नमेंट का डेटा, ठीक है ना, यह है गवर्नमेंट का डेटा, तो इसके साथ हम यहाँ पे मैच भी करने वाले हैं आपको, तो इस बात को भी आप ध्यान में रखिएगा, है ना। चलिए ठीक है, रेवेन्यू, और यहाँ पे हम लोगों ने क्या किया, चलिए इसको थोड़ा सॉरी मिट गया है ना, बजट, ठीक है, इसको हम लोग क्या करेंगे, पहले खर्चा एक्सपेंसेस, और एक तरफ हम लोग करेंगे रिसिप्ट, यानी कि हिंदी में इसको बोलते हैं खर्चा, व्यय, व्यय, और इसको बोलते हैं आय। और आप अच्छे तरीके से जानते हैं कि आय और व्यय का जो अंतर है, एक्सपेंडिचर और रिसीट का जो अंतर है, वो हमारा सरप्लस या डेफिसिट कहलाता है। तो सरप्लस या डेफिसिट दोनों कैसे हो सकता है? तो अगर आमदनी बढ़ गया और खर्चा कम हुआ तो सरप्लस में है, यानी कि हमारा बजट बढ़िया है, हमारे जेबी का बजट बढ़िया है कि हमने सौ रुपया सैलरी पाया है और खर्चा हमने पचास रुपया किया है, यानी कि पचास रुपया हमारा बजट है, तो हम सरप्लस में है। लेकिन हमने सौ रुपया सैलरी पाया है और डेढ़ सौ रुपया खर्चा कर दिया है, तो इसका मतलब पचास रुपया का हमारा क्या है, डेफिसिट है, हम यहाँ नुकसान में है। ये एक कॉमन सेंस है जिसको आप अपने अंदर डेवलप कर लीजिए और उसको मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ फिर से, ठीक है। तो एक्सपेंसेस और रिसिप्ट, ये दो तरीके की बातें होती है।
जब दो तरीके की बातें होती है तो दोनों को हम आपको समझाने की कोशिश करते हैं। रिसिप्ट क्या होता है, यानी कि किस तरीके की आमदनी होती है, वो जरा एक बार हम देखें तो मैं दूसरा कलर ले लेता हूं। वो आमदनी होती है, एक होता है आपका रेवेन्यू का, रेवेन्यू, रेवेन्यू का क्या होगा, रिसिप्ट होगा, यानी कि जिसको बोलते हैं राजस्व आय, हिंदी में बोलते हैं इसको राजस्व, राजस्व हिंदी में बोलते हैं। हिंदी वाले बच्चे बिल्कुल परेशान नहीं होगा, इंग्लिश वाले बच्चा ही परेशान नहीं होगा। तो रेवेन्यू रिसिप्ट, रेवेन्यू का रिसिप्ट होता है एक, ठीक है। अब रेवेन्यू के रिसिप्ट में हम क्या देखते हैं कि क्या-क्या आता है, उसको जरा एक बार अगर देखें तो रेवेन्यू के रिसिप्ट में आता है, मैं यहाँ पे थोड़ा सा इसको कम कर देता हूं और कलर दूसरा लेता हूं। एक वैसे खर्चा जो हमें टैक्स से प्राप्त होता है, टैक्स से, टैक्स से प्राप्त होता है यानी कि कर से प्राप्त होता है, और एक वैसा खर्चा जो हमें नॉन टैक्स से प्राप्त होता है यानी कि जिसको हम टैक्स से प्राप्त नहीं करते हैं, ठीक है। ये दोनों खर्चा जो है ना, ये सॉरी खर्चा नहीं, आमदनी, सॉरी, वैसा आमदनी जो टैक्स से प्राप्त करते हैं और वैसा आमदनी जो नॉन टैक्स से प्राप्त करते हैं, यानी कि एक कर की आमदनी है और एक जो है ना गैर कर की आमदनी है, गैर कर, ठीक है। चलिए अब अगर कर की आमदनी को आप अच्छे तरीके से देखेंगे तो कर की आमदनी को हम लोग दो भागों में बांटते हैं, या भारत सरकार दो भागों में बांटता है। वो है, आप देख रहे हैं कि direct tax, direct direct tax यानी कि प्रत्यक्ष कर, और indirect tax, indirect tax, indirect tax यानी कि अप्रत्यक्ष कर, प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर। अब यहां पे कुछ बातें मैं आपको समझाता हूं, उसको अच्छे तरीके से समझिए। मैं एक एक स्टेप को बड़े आसान से समझाते हुए फिर हम आगे बढ़ेंगे। पॉइंट यहां पर हमने ये बताया कि ये है रिसिप्ट आपका, और यहाँ पे रेवेन्यू का रिसिप्ट है, यानी कि राजस्व का आमदनी है, राजस्व का आय है। और राजस्व की आय कैसा कैसा होता है, तो टैक्स का आय होता है और नॉन टैक्स का आय होता है। टैक्स का आय कैसा होता है, तो या तो टैक्स डायरेक्ट होगा या इनडायरेक्ट होगा। अब आप बोलेंगे सर डायरेक्ट टैक्स क्या होता है और इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है, बड़ा ध्यान से समझिएगा, सेशन को खूब बढ़िया से देखिए, लंबा चलेगा लेकिन आप ध्यान से रखिएगा। वैसा टैक्स, डायरेक्ट टैक्स की बात बता रहे हैं, वैसा टैक्स जिस पे इंपोज हो वही पे करेगा, जिस पे इंपोज हो वही पे करेगा। और इनडायरेक्ट टैक्स जिस पे इंपोज होता है वो ट्रांसफर कर देता है, यानी कि वो पे नहीं करता बल्कि अगले से पे करवाएगा। एग्जाम्पल आपको बताते हैं, जैसे कि अगर हम इनकम टैक्स की बात करें या कॉर्पोरेट टैक्स की बात करें या वेल्थ टैक्स की बात करें या गिफ्ट टैक्स की बात करें या सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स की बात करें, एसटीटी जिसको हम बोलते हैं, तो ये सारे जो ना टैक्सेस हैं ये क्या है, जिस पे इंपोज होगा वही पे करेगा। जैसे अगर मेरे ऊपर इनकम टैक्स इंपोज हुआ है तो मैं ही पे करूंगा, मेरे बदले कोई और पे नहीं करेगा, यानी कि मेरा ही पैन कार्ड पे वो इनकम टैक्स पे होना चाहिए, ठीक है, मेरे ही पैन कार्ड के हिसाब से इनकम टैक्स का पूरा का पूरा कहानी चलेगा। तो वो इम्पोज भी मेरे पे हुआ है और पे भी मैं ही करूंगा, यानी कि अगर थप्पड़ हम मारेंगे जिसको, चोट उसी को लगेगा। यह है डायरेक्ट टैक्स, ठीक है। और डायरेक्ट टैक्स का एग्जांपल मैंने क्या बताया, डायरेक्ट टैक्स का एग्जांपल बताया जैसे income tax, corporate tax, gift tax, है ना, और उसके बाद एसटीटी, वेल्थ टैक्स, ये सारे जो है ना डायरेक्ट टैक्स का एग्जाम्पल है। It is a example of direct tax. ये सारा इसको लिख लीजिएगा सुन के अच्छे से। मैंने क्या कहा कि आपको लिखा हुआ नहीं मिलेगा तो इसको लिख जरूर लेंगे कि कौन कौन सा डायरेक्ट टैक्स के अंतर्गत आता है। <clears throat> मैं यहाँ पे लिखने की कोशिश करता हूँ डायरेक्ट टैक्स में कौन कौन आता है। इनकम टैक्स, ठीक है, कॉरपोरेट टैक्स, निगम कर जिसको बोलते हैं, निगम कर, उसके बाद gift tax, gift tax, wealth tax, wealth tax, STT, security transaction tax, जो मतलब आप शेयर खरीदते हैं और ट्रांजैक्शन करते हैं उसमें जो टैक्स लगता है वो आप ही को पे करने पड़ेगा, तो एसटीटी हो गया। तो ये सारे आपके क्या है, डायरेक्ट टैक्स है। और इसको रट्टा मारने की भी जरूरत नहीं है। क्यों रट्टा मारने की जरूरत नहीं है? बस आप ऐसे समझिए कि जो टैक्स आप पे लगा और आप ही पे करे वो डायरेक्ट टैक्स है, ठीक है, मतलब आप इसे पीछा नहीं छुड़ा सकते हैं। तो इनडायरेक्ट टैक्स क्या है? तो इनडायरेक्ट टैक्स इससे थोड़ा सा अलग है, लगेगा आप पर लेकिन पे कौन करेगा? End user. अब एंड यूजर का मतलब क्या होता है वो हम बताते हैं, इसको बड़े ध्यान से समझिएगा। जैसे कि ये पेन बना और ये पेन में रॉ मटेरियल लगा, पूरी बात समझना फिर इनडायरेक्ट टैक्स आपको समझ में आ जाएगा, पूरी बात समझना मेरी, ठीक है। तो ये पेन बना, इस पेन में रॉ मटेरियल लगा और रॉ मटेरियल जो आया उस पर इनडायरेक्ट टैक्स गवर्नमेंट ने लिया, लिया ना, ठीक है। तो वो इनडायरेक्ट टैक्स अब यहाँ पे इंपोज हो गया। तो क्या करे फैक्ट्री वाला, वो टैक्स और रॉ मटेरियल का कीमत सब लगा के पेन बनाया और सब की कीमत जोड़ करके होलसेलर को दे दिया, ठीक है। होलसेलर वहां अपना दो रुपया प्रॉफिट करके और रिटेलर को दे दिया, रिटेलर अपना दो रुपया प्रॉफिट करके और कंज्यूमर के दे दिया, यानी हमको दे दिया। तो हम जो पैसा पे करते हैं इस पेन में, उसमें लिखा हुआ रहता है इंक्लूसिव ऑल टैक्सेस। तो हम जो पैसा पे करते हैं उसमें टैक्स इंक्लूड रहता है। टैक्स का काम किया उस फैक्ट्री वाले ने, रॉ मटेरियल उसने बनवाया या बनाया, आ, मंगवाया और उसको बनाया, मैन्युफैक्चर किया, तो उसमें जो टैक्स लगा वो इनडायरेक्ट टैक्स लगा, ठीक है। लेकिन हम तक वो आया और उसमें उस टैक्स का पैसा इंक्लूड करके उसने दिया, तो पे फाइनली कौन करते हैं? हम करते हैं। लगा किस पे था? फैक्ट्री वालों पे या रॉ मटेरियल वालों पे। तो लगा किसी और पे और पे कोई और करेगा, यानी कि ये टैक्स जो होता है ना ट्रांसफर होता है कई चरणों में, ट्रांसफर होता है कई चरणों में, यानी कि फैक्ट्री वाला से फैक्ट्री वाला से होलसेलर वाले के पास, होलसेलर वाले के पास, रिटेलर वालों के पास, और वहां से फिर कंज्यूमर वाले के पास। तो टैक्स अगर यहाँ पे सौ रुपया लगा है तो फाइनली ये कंज्यूमर ही सौ रुपया पे करेगा, ट्रांसफर सब पे होगा, लेकिन फाइनल पे कौन करेगा? कंज्यूमर। कोई भी अपने घर से टैक्स का पैसा पे करके आपको सामान नहीं देगा। अगर घर से पैसा टैक्स पे के आपको सामान देगा तो सामान सस्ता हो जाएगा, सिंपल बात है। तो फाइनली आप ही पे करते हैं इस टैक्स को, लेकिन लगता किसी और पे है। तो ये जो चरण है ये शिफ्ट होने का, यानी कि शिफ्टिंग का, यही इनडायरेक्ट टैक्स है। यानी कि इनडायरेक्ट टैक्स में हम लोग क्या करते हैं कि वो जिस पे लगता है वो पे नहीं करता है, एंड यूजर यानी कि हम जो कंज्यूमर है वो पे करता है, उपभोक्ता पे करता है। और इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल, जब से जीएसटी लागू हुआ है तब से बहुत सारे इनडायरेक्ट टैक्स समाप्त हो गए हैं, जैसे वैट समाप्त हो गए हैं, सर्विस टैक्स समाप्त हो गए हैं, बहुत सारे टैक्सेस समाप्त हो गए हैं। तो जीएसटी इसका इनडायरेक्ट टैक्स का सबसे अच्छा एग्जाम्पल हमारे सामने में दिखाई दे रहा है, ठीक है ना। चलिए, तो आप ध्यान दीजिएगा, जो हमने आपको क्या बताया ये समझिए। हमने आपको बताया, ठीक है, कि रेवेन्यू के रिसिप्ट से दो प्रकार के रिसिप्ट होते हैं, एक टैक्स से यानी कि कर योग्य राजस्व, कि कर आज से आमदनी होता है भारत सरकार को, और दूसरा गैर कर से आमदनी होता है भारत सरकार को। और कर से कहां कहां आमदनी होता है, तो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दो प्रकार के टैक्स है, दोनों का एग्जाम्पल यहां पे मैंने लिख दिया है, लेकिन इसको याद नहीं रखिए, बस डायरेक्ट और इनडायरेक्ट को आप अगर कंसेप्ट से समझ गए कि जिस पे लगा वही पे करेगा तो डायरेक्ट, और जिस पे लगा वो अगले अगले को ट्रांसफर कर दिया तो वो इनडायरेक्ट टैक्स, तो फिर आप वहां पे टैक्स को पकड़ लेंगे, क्वेश्चन का आंसर आप जवाब दे देंगे। अब अगला जो यहाँ पे दिखाई दे रहा है वो क्या है, वो आपको देखिए नॉन टैक्स है, यानी कि गैर कर। यहां से कैसे आमदनी होता है तो वो मैं बताता हूं। यहां से आमदनी होती है गवर्नमेंट की, किससे देखिए, पोस्टल स्टाम्प से, पोस्टल स्टाम्प, ठीक है ना, इससे आमदनी होती है। यहां से आपके पीएसयू वगैरह, बैंकिंग वगैरह से जो पब्लिक सेक्टर यूनिट्स है या कंपनीज है, वहां से आमदनी होती है, ठीक है। यहां से आपकी आमदनी होती है सर्विसेज से, जो गवर्नमेंट सर्विसेज देती है वहां से आमदनी होती है, रेलवे की सर्विसेज, बैंक की सर्विसेज, पोस्ट ऑफिस की सर्विसेज, तो ये सारे सर्विसेज से यहाँ पे आमदनी होती है, ठीक है ना। रेलवे, बैंक सर्विसेज में सब आ जाएगा, रेलवे की सर्विसेज, बैंक की सर्विसेज, या फिर कहीं कोई चुंगी वगैरह हुआ, चुंगी जिसको हम बोलते हैं क्या, टोल, टोल टैक्स हुआ, या फिर लेवी अगर किसी चीज के लिए वसूला जा रहा है, या फिर कोई सेस वसूला जा रहा है, तो these are non tax. Cess दरअसल टैक्स पे टैक्स है, तो ये सारे नॉन टैक्स है जहां से गवर्नमेंट की आमदनी होती है, और ये बड़ी आमदनी है, लेकिन टैक्स की आमदनी सबसे ज्यादा होती है यहाँ पे। और ये एग्जाम का क्वेश्चन मैं आपको बताता हुआ चलूंगा हर चीज एकदम। मैंने कहा ना, मैंने अभी इतना ही दूर आया हूं, लेकिन एक एक चीज आपको समझा करके तब आगे बढ़ेंगे, नहीं तो नहीं बढ़ेंगे, ठीक है ना। चलिए, तो मैंने क्या कहा कि ये टैक्स है डायरेक्ट है, और जो नॉन टैक्स आमदनी वो कहां से है, पोस्टल स्टाम्प बेच करके, या फिर पोस्टल के जितने भी एक्टिविटीज है, स्टाम्प या एक्टिविटीज, ठीक है, जो भी एक्टिविटीज है वहां पे जो आ, पोस्टल का अकाउंट खुलता है, रिकरिंग अकाउंट वगैरह है, ये सब है जहां से भी आ, क्या बोलते हैं इंटरेस्ट वगैरह आने का, इंटरेस्ट भी यहीं पे आ जाएगा, इंटरेस्ट, ठीक है, इंटरेस्ट। तो इंटरेस्ट की जो आमदनी होती है ये भी आप देख लीजिएगा का, क्या है वो रेवेन्यू आमदनी है। और ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा है, वीवीआई है, याद रखिएगा, ये क्वेश्चन वीवीआई है, ठीक है, ये वीवीआई है, याद रखिएगा, ठीक है। तो अब आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि जो गवर्नमेंट ब्याज पाती है, अब ब्याज कैसे पाएगी? तो ब्याज अगर गवर्नमेंट किसी को उधार दिया है, लोन दिया है और उस पर ब्याज अगर वो पाती है तो वो रेवेन्यू इंटरेस्ट यानी कि रेवेन्यू के रिसिप्ट में आएगा ब्याज, ब्याज पाना रेवेन्यू राजस्व खाते में आता है। और ये क्वेश्चन एग्जाम का मैं आपको फिर से एक बार बताऊंगा अभी, तो ध्यान रखिएगा। तो tax, non tax, non tax में आपने क्या देखा, पोस्टल का जितने भी एक्टिविटीज हैं, पीएसयू जो गवर्नमेंट कितने सारे ओएनजीसी, क्या बोलते हैं, गेल, भेल, सेल, दुनिया भर की जो कंपनियां हैं, एनटीपीसी, ये सब के सब जो है ना आमदनी जो करती है उससे जो गवर्नमेंट को आता है वो, ठीक है। सर्विसेज जो गवर्नमेंट रेलवे, बैंकिंग और दुनिया भर की सर्विसेज जो गवर्नमेंट प्रोवाइड कराती है वो उससे आमदनी, टोल टैक्स लेवी, इंटरेस्ट जो गवर्नमेंट उधार देती है किसी को, बाहर दूसरे देश को दे सकती है, किसी और को दे सकती है, उससे जो इंटरेस्ट पाता है वो भी गवर्नमेंट यहाँ पर पाती है। तो वो रेवेन्यू का पूरा का पूरा क्या है, मॉडल है जो आपके सामने में दिखाई दे रहा है कि रेवेन्यू रिसिप्ट के अंतर्गत क्या क्या आते हैं। अब यहां पे एक एग्जाम का क्वेश्चन और आपको बता दें कि इस बार जो भारत सरकार की आमदनी हुई है उसमें सबसे ज्यादा आमदनी कहां से हुआ है, तो जीएसटी से हुआ है सबसे ज्यादा आमदनी, ठीक है। मैं यहां पे लिख दूं सबसे ज्यादा आमदनी दूसरे कलर से, सबसे ज्यादा आमदनी जीएसटी से हुआ है, सबसे ज्यादा ज्यादा आमदनी किससे हुआ है, जीएसटी से, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स। इससे पहले कॉर्पोरेट टैक्स से हुआ करता था, ये ये इनकम टैक्स और कॉर्पोरेट टैक्स इस बार दूसरे नंबर पे है, ये पहले नंबर पे है सबसे ज्यादा आमदनी में, पहले नंबर पे GST, goods and services tax, ठीक है ना, वस्तु और आ, सेवा कर, ठीक है ना। चलिए, वस्तु और सेवाएं कर, तो जीएसटी याद रखिएगा सबसे ज्यादा आमदनी है, और जीएसटी आता है इनडायरेक्ट टैक्स के अंतर्गत रेवेन्यू रिसिप्ट में। तो रेवेन्यू रिसिप्ट यानी कि गवर्नमेंट की जो आमदनी है वो कुछ इस तरीके से है। चलिए, उसके बाद एक आता है रिसिप्ट की बात ही कर रहे हैं हम लोग, फिर इसके बाद एक्सपेंडिचर पे आएंगे। एक रिसिप्ट आता है जिसके बारे में बात करें, उसको भी हम दूसरे कलर से ले लेते हैं, वो होता है कैपिटल रिसिप्ट, कैपिटल, ठीक है ना, कैपिटल रिसिप्ट लिख देता हूं मैं यहां पे, कैपिटल, कैपिटल रिसिप्ट, और इसको हिंदी बोलते हैं पूंजी पूंजीगत प्राप्तियां, ठीक है ना, ये आय है या फिर यहां पर आपको प्राप्तियां लिखा हुआ मिल जाएगा, प्राप्तियां, ठीक है, पूंजीगत प्राप्तियां, ये आय है, यहाँ पर पूंजीगत प्राप्तियां आपको लिखा हुआ मिल जाएगा। मेरी बात को ध्यान से समझिएगा। तो पूंजीगत प्राप्तियां, अब यहां पे पॉइंट है कि कैपिटल इनकम से क्या क्या होता है, यानी कि कैपिटल इनकम में हमें क्या जोड़ते हैं, क्या इसमें इंक्लूड करते हैं। ये तो रेवेन्यू का पूरा का पूरा है, कैपिटल का यहां चल रहा है। तो कैपिटल इनकम में जो कि रिसिप्ट का पार्ट है, रिसिप्ट का दो पार्ट, एक रेवेन्यू दूसरा कैपिटल, ठीक है ना, <clears throat> ठीक है। तो कैपिटल इनकम में होता है कि अगर पैसा कहीं से जो उधार चुकाया हो, है ना, तो रिकवर, जो बोरो मनी है रिकवर किए है वो रिकवर बोरो मनी है ना, रिकवर क्या बोलते हैं, लोन। लोन अगर किसी को दिए हैं हमने, हमने किसी को लोन दिया और वो हमको चुका दिया, तो वो कैपिटल इनकम है, रेवेन्यू इनकम नहीं है, वो कैपिटल इनकम है, ठीक है। अगर लोन किसी को दिया और वहां से अगर हमें चुका दिया, तो रिकवरी ऑफ लोन एक बड़ा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कैपिटल इनकम में, रिकवरी ऑफ लोन, या फिर किसी से हम उधार लिए, borrowing from others, borrowing borrowing from others, है ना, दूसरे से, फ्रॉम अदर्स। ये दो ऐसा इनकम है, यहां पर ध्यान दीजिएगा मेरी बात को अच्छे तरीके से, दो ऐसा इनकम है जो कि कैपिटल इनकम के अंतर्गत आता है, ये दो इनकम, ठीक है, कैपिटल इनकम के अंतर्गत, है ना। रिकवरी ऑफ लोन यानी कि हमने किसी को लोन दिया और वो हमको वापस कर दिया, तो रिकवरी ऑफ लोन हो गया। और अगर हम किसी से उधार ले रहे हैं तो हमारे यहां पैसा आया, तो वो भी हमारा एक इनकम का जरिया होता है, इनकम का जरिया होता है ना उधार लेना। अरे आप मान के चलो कि आपके जेब में एक रुपया नहीं है और किसी से आप उधार ले लिए पांच सौ रुपया, तो जेब में पांच सौ रुपया हो गया ना, उस पांच सौ रुपया का काम तो आप कर सकते हैं। ये अलग बात है कि वो पांच सौ रुपया बाद में जाके चुकाना पड़ेगा, ये अलग बात है, लेकिन अभी उस पांच सौ रुपया का काम तो आप कर सकते हैं ना। तो जो उधार आप लेते हैं ये आपके एक इनकम का जरिया होता है, भले उसको बाद में चुकाना पड़े, ठीक है। लेकिन जब हम राजकोषीय नीति निकालते हैं ना, जो फाइनल राजकोषीय, इसको फिस्कल डेफिसिट बोलते हैं, वहां उधार को हम हटा देते हैं, क्योंकि उधार लेकर के घी पीना अच्छी बात हमारे समाज में या हमारे देश में या दुनिया में नहीं माना जाता है। यानी उधार कभी ना कभी आपको चुकाना होता है, इसलिए फिस्कल पॉलिसी में फिस्कल डेफिसिट को निकालते समय उधार को हम लोग क्या कर देते हैं, माइनस कर देते हैं। वो बात भी हम यहाँ पे देखेंगे अच्छे तरीके से। पहले आप इसको एकदम आराम से लिख लीजिए अपने कॉपी में, अगर नहीं लिखा है ना बेटा तो फिर समझ लेना, ये एक नंबर है और ये दूसरा नंबर ध्यान रखना। पहला नंबर हमने क्या बताया, रेवेन्यू रिसिप्ट, और रिसिप्ट के अंतर्गत आ रहे हैं रेवेन्यू और रिसिप्ट के अंदर आ रहे हैं क्या, कैपिटल। तो मैं इसको ऐसे कर देता हूं, एक और दो, और ये है कुछ इस तरीके से इसके अंदर की कहानी, ठीक है। यानी कि रेवेन्यू के अंतर्गत ये, कैपिटल के अंतर्गत, और ये रिसिप्ट के अंदर आएगा, ठीक है। चलिए आगे, अब एक्सपेंस के अंदर बात करते हैं, एक्सपेंस के अंदर फिर से एक्सपेंस के अंदर बात करें तो इसको यहीं पे कर लेते हैं, फिर से यही बात करेंगे, यानी कि revenue, revenue expense, revenue expense, ठीक है, है ना, ये एक नंबर होगा, ठीक है। अब यहां पे ध्यान देने वाली बात है कि रेवेन्यू एक्सपेंस में क्या-क्या आएगा, ठीक है, क्या-क्या रेवेन्यू एक्सपेंस में आएगा वो ध्यान देने वाली बात है। तो रेवेन्यू एक्सपेंस के अंतर्गत आते हैं इंटरेस्ट पेड। देखो यहां पर इंटरेस्ट क्या है, रिसीव्ड है, मैं यहां पे थोड़ा सा कर दूं इसको अच्छे तरीके से, इंटरेस्ट रिसीव्ड है यानी कि ब्याज हम प्राप्त किए हैं, इंटरेस्ट रिसीव्ड है, ब्याज हम क्या किए, प्राप्त किए। हिंदी वाला बच्चा बिल्कुल परेशान नहीं होगा, इतना चिल्ला चिल्ला के बोल रहा हूं ना कि आप एकदम अच्छे से लिख लेंगे। ब्याज यहां प्राप्त किए हैं और यहां पे क्या होगा, रेवेन्यू में इंटरेस्ट पेड है बेटा, इंटरेस्ट पेड। तो ध्यान रखिएगा इंटरेस्ट पेड मैं लिख देता हूं, इंटरेस्ट पेड, ठीक है। यानी कि अगर किसी से उधार लिए हैं, उधार कहां लिए, यहां पर देखो उधार लिए, लिए ना, कैपिटल रिसिप्ट किए, कैपिटल रिसिप्ट, तो उधार लिए ना, बोरिंग फ्रॉम अदर्स, उधार लिए ना दूसरे को, तो दूसरे से जब उधार लिए तो उसको हम ब्याज देंगे ना, तो जब ब्याज देंगे तो वो रेवेन्यू का एक्सपेंस है, और जो उधार लिए हैं कैपिटल, वो कैपिटल का क्या है, रिसिप्ट है। तो उधार ले तो कैपिटल मिला ना हमको, कैपिटल मिला तो कैपिटल में रखेंगे, और जब पे कर रहे हैं तो हम रेवेन्यू से पे करेंगे, यानी कि रेवेन्यू एक्सपेंस के अंतर्गत उस हेड को रखा जाएगा। तो इंटरेस्ट पेड हो गया, ठीक है, यानी कि इंटरेस्ट को हमने पे किया वो रेवेन्यू के खर्चे में। उसके बाद और बहुत सारे खर्चे हैं रेवेन्यू रेवेन्यू के, मतलब जैसे एजुकेशन पे अगर कोई खर्चा हो गया, ठीक है, एजुकेशन पे खर्चा हो गया, कोई ग्रांट्स हो गया, या फिर यहाँ पे बहुत सारे खर्चे हैं, कितना मैं इसमें जोड़ू लिखूं, चाहे डिफेंस के खर्चे हैं, रक्षा जिसको बोलते हैं, डिफेंस के खर्चे हैं, ठीक है, ये यहाँ पे खर्चे हैं। चाहे आप सैलरी दे रहे हैं, सैलरी यहाँ पे लिख देता हूं मैं, चाहे आप वेतन दे रहे हैं, सैलरी किसी को दे रहे हैं, उसकी खर्चे हैं। और जानते हैं गवर्नमेंट कितना सैलरी देती है, गवर्नमेंट का बहुत ज़्यादा सैलरी देती है, तो सैलरी के खर्चे हैं। तो ये सारे खर्चे आपके रेवेन्यू के रिसिप्ट में। और अदर्स लिख देता हूं, जितने भी खर्चा दिमाग में आए ना वो सब आपको रेवेन्यू के रिसिप्ट में आते हैं, चाहे वो मरम्मत, मकान का मरम्मत कराना हो, चाहे वो सैलरी दे रहे हो, चाहे कोई आ, क्या बोलते हैं ग्रांट दे रहे हो, एजुकेशन में खर्चा कर रहे हो, कुछ इस तरीके का है, चाहे वो मनरेगा में खर्चा कर रहे हैं, चाहे वो कोई योजना में खर्चा कर रहे हैं, कोई भी स्कीम्स है ना, स्कीम्स, स्कीम्स में खर्चा कर रहे हो, ये सारे के सारे किसके अंतर्गत आएगा बेटा? ये सारे के सारे आएंगे रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के अंतर्गत। अब यहां पे एक एग्जाम का क्वेश्चन फिर से बन जाता है, उसको लिखना जरूरी है कि भारत सरकार जो नया वाला बजट है या हमेशा से जो बजट बजट पेश करती है, सबसे ज्यादा खर्चा, मैं फिर से बोलूं, सबसे ज्यादा खर्चा का किसका होती है, माने किस मद में करती है, कौन से आ, क्या बोलते हैं हेड में करती है, तो सबसे ज्यादा खर्चा ब्याज की अदायगी में होती है, इंटरेस्ट पेड में होती है। सबसे ज्यादा खर्चा, सबसे ज्यादा खर्चा खर्चा ठीक है, किसमें? इंटरेस्ट पेड में। और सबसे ज्यादा आमदनी किससे? जीएसटी से। याद रखिएगा ये दोनों एग्जाम का क्वेश्चन बना है, तो ये भी वीवीआई है, वो भी वीवीआई था, ये भी वीवीआई है। कई बार ये क्वेश्चन एग्जाम में बना है, कई बार नहीं, कई बार ही बना है एग्जाम का क्वेश्चन, तो इसको आप अच्छे तरीके से समझ लीजिए, एकदम ध्यान से देख लो, एकदम अच्छे से, ठीक है। चलो तो अब रेवेन्यू हो गया। अब रेवेन्यू के बाद हम लोग बात करते हैं आगे दूसरे नंबर में किसका, कैपिटल का खर्चा। इसको मैं दूसरे कलर से कर दूं क्योंकि दूसरे कलर से करते आया हूं तो दूसरे कलर से करूंगा। कैपिटल, कैपिटल का खर्चा, तो कैपिटल का रेवेन्यू का एक्सपेंस, कैपिटल का एक्सपेंस, रेवेन्यू को क्या बोलते हैं? राजस्व व्यय, राजस्व व्यय, व्यय, और यहां पूंजीगत व्यय, पूंजीगत व्यय, व्यय। बेटा हिंदी में लिखा हुआ पूंजीगत व्यय, परेशान नहीं होना हिंदी इंग्लिश वाले बच्चे, मैं बोल रहा हूं अच्छे तरीके से, ठीक है। चलिए अब यहां पे हमको यह देखना है कि कैपिटल एक्सपेंसेस में क्या आते हैं। कैपिटल एक्सपेंसेस में तो ध्यान रखना, हम कैपिटल एक्सपेंसेस की बात कर रहे हैं, तो जब कैपिटल एक्सपेंसेस की बात आता है तो वैसे सारे खर्चे, मेरी बात को अच्छे तरीके से समझ लेना, वैसे सारे खर्चे जिससे कोई एसेट का निर्माण हो वो कैपिटल का खर्चा है। एसेट निर्माण वाले खर्चा यानी कि जिससे एसेट बने, ठीक है ना, फिक्स्ड एसेट या एसेट का निर्माण हो, ठीक है, एसेट्स फिक्स्ड, फिक्स एसेट का जो निर्माण हो वो कैपिटल एक्सपेंस के अंतर्गत आता है। ये इसका सबसे इंपॉर्टेंट खर्चा है कैपिटल का, ठीक है ना, ध्यान रखना अच्छे तरीके से। कैपिटल एक्सपेंस के अंतर्गत वैसे खर्चे आते हैं जिससे एसेट का निर्माण होता है। अब इसको मुझे को समझाना भी है, है ना, जानते हैं आप अच्छे से कि समझाना है, तो समझाऊंगा कैसे वो मैं बताता हूं। अब बड़ा गौर से मेरी बात को समझना, बहुत गौर से प्लीज, ठीक है। देखो, अगर सरकार ने कोई बिल्डिंग बनाया, स्कूल बना दिया, तो वो कैपिटल का खर्चा है, यानी कैपिटल एक्सपेंस है। ध्यान रखना, स्कूल बनाया, एसेट का निर्माण हुआ, कैपिटल एक्सपेंस है। मैंने एजुकेशन को यहां पे लिखा है रेवेन्यू में, लेकिन एजुकेशन में कहां, किताब में, एजुकेशन में सैलरी देने में, एजुकेशन में मिड डे मील में, एजुकेशन में रिपेयरिंग में, तो ये सारा खर्चा आपका रेवेन्यू के अंतर्गत आएगा। लेकिन एजुकेशन में ही अगर कोई कैपिटल बन गया, यानी कि यूनिवर्सिटी का, यूनिवर्सिटी का कोई इंफ्रास्ट्रक्चर बन गया, यूनिवर्सिटी बना दिए, दीवार उवाल बना करके स्कूल बना दिए, है ना, कोई कॉलेज बना दिए, तो वो क्या होगा, कैपिटल का खर्चा होगा, ठीक है। चलिए अब यहां पर थोड़ा सा कंफ्यूजन और उसको दूर करते हैं। कंफ्यूजन पहले क्रिएट होगा फिर दूर करेंगे। कंफ्यूजन यह है कि स्कूल को बनाना कैपिटल का खर्चा है, लेकिन स्कूल को रिपेयर करना रेवेन्यू का खर्चा है। ध्यान रखना, स्कूल को रिपेयर करने से कोई एसेट का निर्माण नहीं होता है। दरअसल एसेट का निर्माण तो हम पहले कर दिए हैं कि स्कूल बन गया है, अब उसमें रिपेयरिंग चल रही है, हजार, दो हजार, पांच हजार, दस हजार लग रहा है समय समय पे, तो these repairing comes under revenue expenses. But school बन गया, स्कूल नया घर बनाए हो तो कैपिटल का एक्सपेंसेस है, लेकिन उस घर में चुन्ना लगा रहे हो, उस घर में पोताई कर रहे हो तो वो रेवेन्यू का खर्चा है। सोने का चैन लिए हो, सोने का चैन तो कैपिटल का खर्चा है, लेकिन सोने के चैन को साफ करवा रहे हो, यानी कि उसको ज्वेलरी के पास ले जाकर के उसकी सफाई करवा रहे हो तो रेवेन्यू का खर्चा है। डिफरेंशिएशन समझो, वैसे खर्चा जिससे कुछ एसेट बने और वो एसेट वैल्यूएबल हो। अच्छा, तो अब आप बोलेंगे सर कपड़ा खरीदे तो वो फिक्स्ड सॉरी कैपिटल का खर्चा, और कपड़ा पे आयरन करवाए, कपड़ा को धुलाए तो वो रेवेन्यू, बिल्कुल नहीं, कपड़ा ही रेवेन्यू है, क्योंकि ये कपड़ा जो है ना फिक्स एसेट नहीं है। ये एसेट का मतलब ये होता है जो लॉन्ग टर्म में आपको जो है ना रिटर्न दे। तो स्कूल अगर आप बना देते हैं तो लॉन्ग टर्म में बहुत बड़ा रिटर्न होता है, कितने सारे बच्चे उसमें पढ़ते हैं, ठीक है। मैं जिस स्कूल में पढ़ाता हूँ 1916 में बना हुआ स्कूल था, बॉय हाई स्कूल महनार, मेरे जो घर के आसपास का था। 1916 का स्कूल बना हुआ था, उसमें मैं पढ़ा हूँ, याद रखिएगा, टेंथ वहां से किए हैं। तो बहुत बड़ा स्कूल, बहुत बड़ा स्कूल है वो, और उसी समय का बना हुआ। तो रिपेयरिंग कर करके उसको जिंदा रखा और आज भी वो जिंदा है, आज भी वो स्कूल है। कभी कभी उस स्कूल के आसपास से निकल जाते हैं अपने पुराने यादें ताज़ा करने के लिए। तो मेरी बात को ध्यान रखिएगा, जो स्कूल बना है उससे रिटर्न लॉन्ग टाइम में बहुत ज़्यादा है, बच्चे उसमें पढ़ते हैं, एक एक एसेट बन गया है, और गवर्नमेंट जो है जैसे रोड बन गया तो रोड बन गया तो एक एक कैपिटल का खर्चा है रोड बनना, और रोड का रिपेयरिंग करना रेवेन्यू का खर्चा है। अगर रेलवे का ट्रैक बन गया, नया ट्रैक, तो कैपिटल का खर्चा है, और उस ट्रैक का रिपेयरिंग हो रहा है तो रेवेन्यू का खर्चा है, ध्यान रखना। तो ये बात आप अच्छे तरीके से समझिए कि जो एसेट बन गया, फिक्स एसेट, जो काम आएगा, जो कि हमारे देश के डेवलपमेंट में योगदान दे रहा है काफी समय तक, तो वो हमारा क्या होगा, फिक्स्ड एसेट के अंतर्गत आएगा, और वो खर्चा कैपिटल के अंतर्गत होगा। जैसे आप बहुत सारे रेलवे स्टेशन देखते हैं जो अंग्रेजों का जमाना का बना हुआ है, तो फिक्स एसेट है जिसमें हमारे नए गवर्नमेंट ने सिर्फ उसको रिपेयरिंग करके जिंदा रखा है। चलो बिल्डिंग बनाने में खर्चा तो नहीं आया, अगर बिल्डिंग बनाने में गवर्नमेंट को खर्चा होने लगता, जितने रेलवे स्टेशन है पूरे भारत में, गवर्नमेंट उसी में परेशान हो जाती उसी को बनाते बनाते। तो ध्यान रखिएगा इस बात को, ठीक है, मेरी बात समझ में आ गया। तो फिक्स एसेट का जो खर्चा होता है वो कोई एसेट का कंस्ट्रक्शन करता है, एसेट का निर्माण करता है। इस बात को आप अच्छे तरीके से याद रखिएगा और हर कोई याद रखना, ठीक है ना। जैसे मैंने आपको ज्वेलरी की बात की तो ज्वेलरी फिक्स एसेट का खर्चा है और वो कैपिटल के अंतर्गत आएगा, लेकिन ज्वेलरी की सफाई करवाना, उसको टूट गया तो उसको जुर्माना, ये सब रेवेन्यू एक्सपेंसेज है। अब मुझे लगता है कि बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा आपको, बहुत बोलवा लिया आपने। चलो ठीक है, तो ये ये आपके खर्चे, ये आपके खर्चे और ये आपके आमदनी, ये आपके खर्चे, ये आपकी आमदनी अच्छे तरीके से लिख लो और फिर मैं आपको कुछ और चीज समझाऊं, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लो, लिख लो। हालांकि लिख लेना अच्छा है क्योंकि जब साथ साथ हम पढ़ा रहे हैं तो लिखना ही ज्यादा बेहतर होगा आपके कॉपी में। अब चलिए, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अब जब हम यहां पे बात करते हैं रेवेन्यू के खर्चे और कैपिटल के खर्चे, और इस दोनों खर्चे को, मेरी बात को बड़ा गौर से समझिएगा, बहुत अच्छे तरीके से समझिएगा, ठीक है। इस दोनों खर्चे को जब हम जोड़ देते हैं, जिसको बोलते हैं ना ऐड करना, मैं बड़े से उसमें करूं ऐड करना, जिसको हम अगर ऐड कर देते हैं, यानी कि revenue expense plus capital expense और sorry revenue receipt plus capital receipt और revenue expense plus capital expense, इस दोनों को अगर हम जोड़ देते हैं तो ये बन जाता है टोटल, टोटल रिसिप्ट, टोटल कुल आय, ठीक है। मैं यहां पे लिख देता हूं टोटल रिसिप्ट, लिख देता हूं मैं यहां पे total, total receipt, receipt, total receipt, Hindi में बोलते हैं इसको कुल आय, कुल आय, ठीक है, कुल आय, कुल, कुल आय, इसको क्या बोलते हैं हिंदी में, कुल आय। और इसको अगर मैं यहां पे जोड़ दूं, इसको बोलते हैं टोटल, टोटल एक्सपेंडिचर, एक्सपेंडिचर बेटा, एक्सपेंडिचर, टोटल एक्सपेंडिचर, इसको बोलते हैं हिंदी में कुल व्यय, कुल व्यय, क्या बोलते हैं बेटा, कुल व्यय। तो ध्यान देना मेरी बात को अच्छे तरीके से, अगर रेवेन्यू और कैपिटल के रिसिप्ट को, दोनों के रिसिप्ट को जोड़ दे तो कुल हो गया ना, ठीक है। उसी तरीके से दोनों के खर्चा को जोड़ दे तो कुल हो गया, सिंपल बात है, ठीक है ना। जैसे कि आपने, जैसे मैं यहां पे पढ़ाता हूं, मान के चलो कि मेरी इनकम यहां पे पढ़ाता हूं और मैं यहां से सौ रुपया कमाता हूं, मेरी बात को बड़े अच्छे तरीके से समझिएगा, पूरा का पूरा बजट जो बोर्ड पे लिखा हुआ है ना, आपको हम आसान तरीके से समझाने की कोशिश कर रहे हैं, एग्जाम्पल बहुत सारा दे रहे हैं, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे कमाता हूँ तो सौ रुपया कमाता हूँ यहाँ से, और अगर मेरे पास खेती है घर पे और वो अगर पचास रुपया या साठ रुपया कमाता है तो हमारा इनकम सौ रुपया हुआ, हमारे खेती का इनकम साठ रुपया हुआ। ये अलग अलग मद तो जरूर है, अलग अलग हेडिंग तो जरूर है। फिर अगर हमारे दादाजी, हमारे पिताजी, हमारी मम्मी का अलग अलग इनकम है, तो वो उनके मद तो है, लेकिन जब हम कहेंगे कि हमारे घर की आमदनी क्या है, हमारे घर की आमदनी क्या है, तो मेरा इनकम सौ रुपया, मेरे खेती का इनकम साठ रुपया, मेरे पिताजी, दादा या मम्मी या जो भी घर में पर्सन है उनकी इनकम सबको मिला ले, अगर वो 200, 250, 300 रुपया हो जाता है तो वो टोटल इनकम हुआ। लेकिन जब इंडिविजुअली हमको कहोगे तो हम सौ रुपया ही कमाते हैं, खेती को कहोगे तो वो साठ रुपया ही कमाता है, लेकिन जब दोनों जुड़ जाएगा तो एक सौ साठ रुपया हो जाएगा। तो वही बात है, अगर एक्सपेंस की इनकम और एक्सपेंस की खर्चे की बात करें तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि इतना ही खर्चा है एक्सपेंस की, ठीक है, लेकिन कैपिटल की तो इतना ही है, लेकिन जब दोनों को जोड़ दिए तो क्या हो गया, कुल, कुल टोटल, ठीक है ना बेटा, टोटल। बड़ी आसान तरीके से समझना, बहुत अच्छे से समझना, मैं बहुत अच्छे से आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। चलिए आगे बढ़ गए, आगे बढ़ते हैं। हर चीज को हम आपको बोर्ड पे दिखाएंगे भी, जो गवर्नमेंट का डेटा है ना उससे हम अपने पूरे कहानी को मैच भी करेंगे, अगर ना मैच हो गया तो फिर पूरे कहानी को मैच करेंगे। चलिए ठीक है, हो गया। अब आगे बढ़ते हैं। तो आप चूंकि आप जानते हैं कि जो भारत सरकार का जो पूरा का पूरा बजट है, जो भारत सरकार का पूरा का पूरा बजट है वो डेफिसिट का है। किसका है वो? नुकसान का बजट है, घाटे का बजट है। किसका बजट है बेटा? घाटे का बजट है भारत सरकार के पूरा का पूरा। तो घाटे का बजट होने का मतलब क्या होता है, अगर उसको समझना है तो अब मैं आपको घाटे का बजट समझा रहा हूं, बड़े अच्छे तरीके से देखिएगा, यानी कि मैं आपको डेफिसिट समझा रहा हूं, खूब ध्यान से आप देखेंगे, फिर मैं बजट के ऊपर चलूंगा। डेफिसिट, ठीक है, मैं इसको मिटा रहा हूं, ठीक है ना, इसको मैं मिटा रहा हूं जो इतना अच्छा मैंने लिखा है। चलिए ठीक है, तो मैं अब नुकसान को समझा रहा हूं, यानी कि घाटे को समझा रहा हूं, डेफिसिट को। देखिए, जब आपकी आमदनी ज्यादा हो और खर्चा कम हो जाए, जब आपकी आमदनी ज्यादा हो और खर्चा कम हो जाए तो वैसे में डेफिसिट सरप्लस होगा, लेकिन खर्चा ज्यादा हो और आमदनी कम हो तो वो डेफिसिट हो जाता है। तो मैं इसको जरा अच्छे से समझाता हूं। रेवेन्यू कैपिटल, एक्सपेंस कैपिटल वगैरह सब आपने लिख लिया होगा, अब मैं अच्छे से आप इसको समझाता हूं, ध्यान रखिएगा बड़े अच्छे तरीके से। ये लिखा मैं डेफिसिट। डेफिसिट का मतलब क्या होता है ये बात हम आपको बताते हैं। डेफिसिट का मतलब होता है घाटा, घाटा यानी कि नुकसान। और जब भी डेफिसिट शब्द आपके सामने में दिखाई देना तो इसका मतलब, जब भी डेफिसिट शब्द आपके सामने दिखाई दे दे तो इसका मतलब होता है कि आपने आमदनी कम किया है और खर्चा ज्यादा किया है। आपने आमदनी कम किया है और खर्चा ज्यादा किया है, जब भी डेफिसिट की बात आएगी तो, यानी कि आपका खर्चा जो है ना, में से आमदनी को, यानी कि आमदनी को, बचत को, आमदनी को क्या करना पड़ेगा, आमदनी को क्या करना पड़ेगा, घटाना पड़ेगा। जब भी डेफिसिट की बात हो, मतलब देखो एग्जाम में डेफिसिट पूछे, अब देखो इसको बनाने, एग्जाम में बनाने का एक तरीका होता है। एग्जाम में डेफिसिट पूछे और सबसे पहले आप क्या करेंगे, डेफिसिट लिख करके और ये ढूंढेंगे या फिर उस ऑप्शन में ये ढूंढेंगे कि खर्चा में से आमदनी को घटाया है कि नहीं घटाया है। आमदनी में से खर्चा नहीं घटेगा, खर्चा में से आमदनी घटेगा, ठीक है, एक्सपेंस में से रिसिप्ट को माइनस किया जाएगा। और ये जब भी आपके सामने में आ जाए इसका मतलब है कि डेफिसिट है। लेकिन अगर रिसिप्ट यहां आए और एक्सपेंस यहां आए तो वो सरप्लस हो जाएगा। सरप्लस यानी कि सरप्लस को अगर मैं यहां पे छोटा सा लिखूं सरप्लस, सरप्लस अगर यहां पे लिखूं तो सरप्लस होता है receipt, receipt minus expenses, receipt minus क्या बेटा, एक्सपेंसेस, ठीक है, वो सरप्लस होगा। लेकिन आप जानते हैं कि भारत सरकार का जो आ, आ, क्या बोलते हैं बजट है वो सरप्लस नहीं है, डेफिसिट का है। अब यहां पे देखो मैं क्या आपको करने वाला हूं, उसको बड़े गौर से देखना, बड़े अच्छे तरीके से। अब मैं करना कुछ नहीं है मेरे को, इसमें आर लगा देना है, आर, और आर लगाते ही सबके आगे हमको आर लगा देना है, आर सबके आगे। और इस आर का मतलब होता है रेवेन्यू, रेवेन्यू यानी कि इस आर का मतलब होता है राजस्व, राजस्व। अब आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि राजस्व घाटा क्या होता है, तो ये है राजस्व, राजस्व घाटा क्या होता है, तो राजस्व घाटा बराबर राजस्व, राजस्व का खर्चा या राजस्व की व्यय, खर्चा की जगह पे व्यय अच्छा लगता है, व्यय माइनस में राजस्व का, राजस्व का आय, राजस्व आय। अब यहां पे एक बात देखिए, मैंने किया कुछ नहीं है, क्या किया है, बस डेफिसिट का फॉर्मूला मैंने बताया है कि डेफिसिट क्या होता है। मैंने एक्सपेंस और रिसिप्ट लिख दिया कि भैया अगर खर्चा ज्यादा होगा और आमदनी कम होगा तो तुम नुकसान में रहोगे, सिंपल है। और इसके आगे क्या लगा दिया, सिर्फ आर, देखो सिर्फ आर लगाया, नीचे तो मैंने लिखा है ना, अगर नीचे मान लो नहीं लिखा कुछ, सिर्फ आर लगा दिया, यानी कि तीनों में सिर्फ आर बैठा दिया और राजस्व घाटा का फॉर्मूला तैयार। मैंने कुछ किया ही नहीं है, रट्टा मारा ही नहीं है ना। मैं चाहूंगा कि आप रट्टा मारो, एकदम नहीं, बड़ा सिंपल है। मैं फिर से बताऊं, अगर एक्सपेंस आपका बढ़ जाए, मतलब खर्चा बढ़ जाए, आमदनी कम हो जाए, तो आप नुकसान में है, जिसको इकोनॉमी की भाषा में बोलते हैं आप डेफिसिट में है, घाटा में है। और और उसके आगे सिर्फ आर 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 लगा दिया जाए, यानी कि राजस्व को लगा दिया जाए, रेवेन्यू को, तो रेवेन्यू डेफिसिट का फॉर्मूला बन जाता है, सिंपल।
करना कुछ है ही नहीं, रट्टा मारना ही नहीं कि revenue deficit equals to revenue expense minus revenue receipt, नहीं, कोई जरूरत नहीं है। बस आप सिर्फ आ, ये समझिए कि deficit equals to expense minus receipt, बस इतना ही समझिए, ठीक है। चलिए, अगर ये बात आपको समझ में आ गया तो रेवेन्यू का नुकसान आपको समझ में आ गया। और एक दूसरा नुकसान होता है जो बड़ा इंपॉर्टेंटली एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, उसको भी मैं हम यहाँ पे एक बार आपको दिखा देते हैं। वो नुकसान होता है डेफिसिट का। डेफिसिट तो नुकसान ही है, तो उसको हम क्या करेंगे, पहले डेफिसिट लिख दिए, क्या करेंगे बेटा, खर्चा, खर्चा होगा और खर्चा में से क्या माइनस होगा, तो खर्चा में से रिसिप्ट माइनस होगा, रिसिप्ट, खर्चा में से क्या माइनस होगा बेटा, रिसिप्ट माइनस होगा खर्चा में से। अब यहां पे पूछा क्या रहा है एग्जाम में क्वेश्चन, वो देखते हैं। एग्जाम में क्वेश्चन पूछ रहा है फिस्कल डेफिसिट, हिंदी में इसको बोलते हैं राजकोषीय घाटा, राजकोषीय घाटा, फिस्कल डेफिसिट पूछा है, राजकोषीय घाटा। मैंने कहा कुछ नहीं है, deficit expense minus receipt, deficit जैसे ही आए ये आना ही चाहिए। उसके बाद देखो क्या करूंगा, उसके बाद हम एक्सपेंस के आगे क्या लिख देंगे, टोटल, टोटल एक्सपेंस। अब टोटल एक्सपेंस क्या होता है ये मैंने अभी तुरंत बताया, टोटल एक्सपेंस बराबर और रेवेन्यू एक्सपेंस प्लस कैपिटल का एक्सपेंस। तो टोटल एक्सपेंस यानी टोटल एक्सपेंडिचर माइनस में टोटल रिसिप्ट। टोटल रिसिप्ट क्या होता है, तो रेवेन्यू का रिसिप्ट प्लस में रेवेन्यू का ऐसे कैपिटल का रिसिप्ट, ठीक है ना, राजस्व आय प्लस में पूंजीगत आय, दोनों को जोड़ दिए, दोनों को जोड़ दिए तो टोटल निकल गया। तो अब फिस्कल डेफिसिट क्या है, total expense minus total receipt, simple. और इस टोटल रिसिप्ट में और एक बात जो मैंने आपको बताया था वो बोरोइंग वाला यानी कि उधार वाला, बोरोइंग्स, बोरोइंग्स लिख देता हूं मैं यहाँ पे, यानी कि उधार, उधार लिख देता हूं, और उधार लिख देता हूं तो अब ये तैयार हो जाता है आपका फिस्कल डेफिसिट। और ये सबसे ज्यादा राजकोषीय घाटा जिसको आप बोलते हैं, ये सबसे ज्यादा एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, राजकोषीय घाटा। कुल, कुल व्यय माइनस कुल आय माइनस उधार देय, ठीक है। तो ये क्या हो गया बेटा, ये हो गया फिस्कल डेफिसिट जिसको बोलते हैं राजकोषीय घाटा। करना कुछ नहीं, रट्टा तो हमने मारा ही नहीं। अब आप बोलेंगे बोरोइंग क्या हटाया, तो वो भी मैं आपको समझाता हूं। दरअसल किसी भी देश के नुकसान को निकालने के लिए या किसी भी घर के नुकसान को निकालने के लिए सबसे अच्छा तरीका ये होता है कि आपने जो भी खर्चा किया है और जो आमदनी किया है उसको आराम से निकालिए, लेकिन उस आमदनी में अगर आपने किसी से उधार लिया है तो उसको हटा दीजिए। क्यों हटा दीजिए? क्योंकि आज ना कल उस उधार को चुकाना है, तो जब चुकाना है तो उसको पहले ही हटा करके और तब देखो कि तुम कितना नुकसान हो। बात समझ में आ गया? मतलब कि हमने मान के चलो कि हमने किसी से पाँच सौ रुपया उधार लिया, एग्जाम्पल सुनो, ठीक है, सौ रुपया, एग्जाम्पल बताता हूँ, सौ रुपया मेरे पास है और किसी से मैंने दो सौ रुपया उधार लिया, उधार, और सौ रुपया पहले से मेरे पास, तो कितना हो गया? तीन सौ रुपया, तीन सौ रुपया। और इस बार इस बार हमने आमदनी कितना किया, तो ये तीन सौ रुपया मेरा हो गया टोटल क्या, इनकम, टोटल इनकम हो गया। लेकिन इस बार आमदनी कितना किया मैंने, आमदनी किया डेढ़ सौ रुपया, सॉरी ये टोटल इनकम हो गया। और इस बार खर्चा कितना किया, साढ़े तीन सौ रुपया, साढ़े तीन सौ रुपया खर्चा किया। तो इस हिसाब से कितना नुकसान हुआ, पचास रुपया का नुकसान है। लेकिन ये पचास रुपया का नुकसान जो है ना बजटरी नुकसान हुआ, लेकिन राजकोषीय नुकसान की बात करेंगे तो ये जो दो सौ रुपया उधार है इसको भी माइनस कर देना होगा, यानी कि साढ़े तीन सौ में से पचास, साढ़े तीन सौ खर्चा किए ना, तो पचास रुपया, तीन सौ रुपया आमदनी ही किए, दो सौ रुपया और माइनस कर दो, इसलिए क्योंकि दो सौ रुपया उधार लिए थे, तो राजकोषीय घाटा आपका दो सौ पचास रुपया है, न कि पचास रुपया है। पचास रुपया तो वो है जो उधार जोड़ करके आमदनी जोड़ रहे हो, उधार को क्यों जोड़ो, आज ना कल तो तुमको इसको हटाना पड़ेगा। तो जब इसको हटा देते हैं तो आपका वास्तविक जो आपके ऊपर लाइबिलिटीज है, वास्तविक जो आपको देय है, वो पचास रुपया नहीं बल्कि अढ़ाई सौ रुपया है, क्योंकि दो सौ रुपया जो उधार लिए थे उसको तुम इनकम में जोड़ रहे हो, जो जोड़ना नहीं है। तो वही बात यहाँ पे राजकोषीय घाटा में, सरकार जो बोरोइंग्स लेती है उसको कैपिटल में जोड़े हुए है, तो जब कैपिटल में जोड़े हुए है, कैपिटल रिसिप्ट में जोड़े हुए है, और यहाँ टोटल रिसिप्ट में से बोरोइंग हटाओगे यानी उधार हटा दोगे, तभी तो तुमको पता चलेगा कि हम वाकई में कहाँ खड़े हैं, यानी कि हमारे ऊपर कितना लाइबिलिटीज है, कितना हम उधार में हैं। इसलिए राजकोषीय घाटा में से बोरोइंग को हटा देते हैं। ठीक है, तो ये दो घाटे आपके एग्जाम में सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसके बाद और भी घाटे हैं, उस सारे घाटा को हम देख लेंगे, लेकिन दो घाटा जो सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसको हम अच्छे से समझाने की आपको कोशिश की है, बिना रट्टा मारे हुए। रट्टा मारोगे तो काम नहीं चलेगा। अगर फिस्कल डेफिसिट पूछ लिया तो करना कुछ नहीं है, जितना आमदनी हुआ सबको ले आओ, जितना खर्चा हुआ सबको ले आओ, और फिर उधार को तो हटाओगे ना, क्योंकि आमदनी में तुम उधार जोड़े हुए हो, और उधार को हटा करके उसके बाद जो बचा वही राजकोषीय घाटा होगा। ठीक है ना, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसको मैं यहाँ पे गवर्नमेंट के जो नए वाला बजट है उसके डेटा से इसको मैच कराता हूँ, और फिर हम देखते हैं कि हम लोग क्या कर रहे हैं, कहाँ पे हम लोग हैं। ठीक है, ये देखो नया वाला बजट है, मैं इसको ऊपर करता हूँ। ठीक है, और मैं कुछ कुछ बजट के बारे में बात करता हूँ ताकि आपके एग्जाम का क्वेश्चन यहाँ से सॉल्व हो, और मैं कुछ कुछ लिखते हुए चलूंगा, वो भी आप लिखेंगे। चलिए सबसे पहले ऊपर से बात करते हैं, ये बजट कहाँ कब का है, तो ये बजट है आपका 2022-2023 का बजट है बेटा, ये 2022-2023 का बजट है। और जब भी कोई बजट पेश होता है तो उसमें तीन साल का डेटा होता है, तीन साल का डेटा, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आया है। थ्री ईयर डेटा होते हैं उसमें, थ्री ईयर डेटा, तीन साल का डेटा होता है, थ्री ईयर डेटा होता है। कहाँ होता है थ्री ईयर डेटा, वो दिखाता हूं, वो देख लो तुम। देखो पहला है 2020-21 का डेटा दिखाई दे रहा है, दूसरा है 2021-22 का डेटा और तीसरा है 22-23 का डेटा, दिख रहा है ना। ये पहला डेटा, पहला 20-21 का जो कि वास्तविक है, यानी कि अब ये वास्तविक आ गया कि कितना हमारा है। 21-22 का ये डेटा है दूसरा, और तीसरा दूसरा ये टोटल, ठीक है, और ये तीसरा हमारा है किसका, 22-23 का डेटा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो तीन डेटा है। एक दूसरी बात, पहले डेटा जो होता है ना बजट का, जो पहला डेटा होता है वो वास्तविक होता है, एक्चुअल होता है, यानी कि जो इनकम हुआ, जो खर्चा हुआ वो वास्तविक होगा, और वो हमेशा दो साल बाद। देखो इनकम और खर्चा को निकालते हुए, कैलकुलेट करते हुए समय लगता है, इसलिए वास्तविक डेटा आने में समय लगता है। तो दो साल के बाद यानी कि 22-23 में 20-21 का डेटा आएगा, और 22-23 जो आज यहाँ पे लिख रहा है वो 24-25 जब होगा, 25-26, तब यहाँ पे 22-23 होगा और वहां पे 25-26 होगा, याद रखिएगा, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा 21, 21 22, 21 22, 22 23, ठीक है ना, और 22 23 का 23 24 में आएगा, सॉरी 23 24, तो 20 21, 21 22, 21 22, 22 23, और वहां पे 22 23, 23 24, 23 24, 24 25, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहां पे बात कर रहे हैं कि यहां पे तीन डेटा आपके सामने में दिख रहा है, तीन डेटा, तीन डेटा दिख रहा है आपके सामने में, और इस तीनों डेटा से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हैं। क्या पूछते हैं वो हम आपको बताते हैं। अच्छा, आपको क्या डेटा पूरा याद करना है? बिल्कुल भी नहीं, ध्यान भी नहीं देना, बस ध्यान आपको जहां देना है ना वहां मैं आपको दिलाने की कोशिश कर रहा हूं, बस मेरे साथ आप बने रहिए। ध्यान आपको क्या देना हो, मैंने आपको क्या बताया, क्या बताया अपने कॉपी में, अगर तुमने नोट्स बनाया है तो उसको देखो उल्टो, अभी जो रिवीजन हो रहा है आपका रिवीजन क्या बनाया है, मैंने कहा प्राप्तियां, रिसिप्ट, पहले रिसिप्ट पढ़ाया। मैंने कहा कि राजस्व की प्राप्तियां होती है, यानी कि राजस्व से जो आय होता है, जो यहां पे लिखा हुआ है राजस्व का आय, राजस्व का आय जो लिखा हुआ है ये क्या है, तो कर राजस्व यानी कि टैक्स, हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है, टैक्स रेवेन्यू, टैक्स से आता है, और कर भिन्न यानी कि नॉन टैक्स, और टैक्स में हमने क्या बताया, डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स। नॉन टैक्स में क्या बताया, दुनिया भर की कहानी। तो ये समझ में आ गया, ये वाला जो खांचा है वो वो तो क्लियर हो गया, हो गया ना, पक्का ना, हाँ या ना लिखना, ठीक है ना, हो गया क्लियर, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा मैंने बताया कैपिटल का आ, क्या बोलते हैं, रिसिप्ट। कैपिटल रिसिप्ट में क्या होता है, मैंने कहा कि बोरोइंग लेते हैं और दूसरे से उधार लेते हैं, मतलब दूसरे से उधार यानी बोरोइंग, और जो उधार दिए उसका अगर रिकवरी हो गया तो वो देखते हैं क्या बोल रहा है, पूंजी प्राप्तियां, जिसको कैपिटल रिसिप्ट। मैंने क्या कहा, रिकवरी ऑफ लोन, ये बात आपने बता दिया, मैंने बता दिया। और दूसरा क्या होता है, बोरोइंग एंड अदर लाइबिलिटी, यानी कि जो किसी से हम उधार लिए, तो ये वाला खांचा भी आपका हो गया।
और जब ये दोनों को मिला दिए, मैंने क्या कहा था कि जब दोनों प्राप्तियों को मिला दोगे तो क्या बन जाएगा, कुल प्राप्तियां बनेगा, टोटल रिसिप्ट। तो देखो ये टोटल रिसिप्ट मिल गया, और टोटल रिसिप्ट में क्या जोड़ रहा है, एक प्लस चार, देखो ये चार और ये एक, या राजस्व प्राप्तियां राजस्व पूंजी प्राप्तियां को जोड़ दिया तो एक प्लस चार हो गया। इससे पहले आपको इस तरीके से किसी ने नहीं बताया होगा, मेरे को मालूम है, क्योंकि पहले मैं बता चुका हूं, उसके बाद आपको दिखा रहा हूं कि सरकार कैसे करती है, ठीक है ना। इससे क्या होगा, खोपड़िया खुल जाएगा तुम्हारा, और इस तरीके से कोई बताया हो तो बताओ, खोपड़िया खुल जाएगा तुम्हारा, समझ गया ना। तो ये ध्यान देना इसको अच्छे तरीके से। उसके बाद क्या बताया, राजा व्यय किसका, रिसिप्ट यानी कि रेवेन्यू का एक्सपेंडिचर बताया, और मैंने बताया कि उसमें कितने सारे एक्सपेंडिचर होते हैं, बहुत लंबा लिस्ट था, तो वो सारा देखो। एक्सपेंडिचर कुल यहाँ पे एक ही साथ कुल व्यय कर दिया है, तो कुल व्यय तो मैंने बताया कैपिटल का व्यय और रेवेन्यू का व्यय बराबर कुल व्यय, ठीक है। तो यहाँ पर देखना रेवेन्यू के अकाउंट में जो खर्चा हुआ, इंटरेस्ट पेमेंट मैंने बोला वो जो खर्चा हुआ, और कैपिटल का क्या हुआ वो देखो, कैपिटल अकाउंट पे जो खर्चा हुआ वो हुआ, या कैपिटल एसेट्स के लिए जो ग्रांट दिया गया वो हुआ, और कैपिटल एसेट यानी कि स्कूल स्कूल बनाना, तो ये दोनों हो गया आपका कैपिटल के अंदर, और ये दोनों हो गया आपका रेवेन्यू के अंदर, और इस दोनों को मिला दिए तो क्या बन गया, कुल व्यय। तो कुल प्राप्तियां और कुल व्यय है ना, कुल व्यय कुल आय, और जब कुल व्यय में से कुल आय माइनस हो जाएगा सीधा सीधा, जिसमें से नौ में से आठ की बात करते हैं, तो फिर वो क्या हो जाएगा, बजटरी डेफिसिट हो जाएगा। तो उसको हम बात करेंगे नहीं, हम थोड़ा सा सीधे आते हैं। तो ये समझ में आ गया। ब्याज भुगतान देख लीजिए कितना है इस बार का, कितना प्रोजेक्टेड है, चौरानवे हजार छह सौ इक्यावन करोड़ रुपया। पिछले बार था इक्यासी हजार तीन तीन एक आठ लाख तेरह हजार सात सौ इक्यावन, यहाँ नौ लाख चालीस हजार छः सौ इक्यावन, सॉरी यहाँ आठ लाख नौ हजार सात सौ एक करोड़ रुपया, छः लाख उन्यासी हजार आठ सौ उनहत्तर करोड़ रुपया ये ब्याज भुगतान है बेटा। कितना ज़्यादा ब्याज, सबसे ज़्यादा खर्चा इसी में करते हैं हम लोग, ठीक है। अब चलिए, अब मैंने आपको बताया था फिस्कल डेफिसिट, चूंकि आप जानते हैं कि हमारा डेफिसिट में है, तो यहाँ पे लिखा हुआ है घाटा, यहाँ पे लिखा हुआ है डेफिसिट, और किसका डेफिसिट लिखा हुआ है, राजस्व का। और उसके बाद दूसरा क्या लिखा हुआ है, दो पहले बताया, दो को कर दूं, राजकोषीय घाटा, फिस्कल डेफिसिट, दो को लिखा है, दो को कर देता हूं, ठीक है। तो पहले देखो राजकोषीय घाटा, देखो राजकोषीय घाटा कितना है, ये एग्जाम का क्वेश्चन बन जाएगा। तो ये तो पुराना है, नया वाला कितना है, तो नया वाला 3.8 है, रा, राजकोषीय नहीं राजस्व घाटा, तो ये 3.8 है, ध्यान रखिएगा 3.8 ही है ना। देखो थ्री पॉइंट एट है। तो ये नया वाला है, याद रखिएगा, नया वाला है 3.8 और ये वीवीआई है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा, एग्जाम में 3.8 को ध्यान रखिएगा। एक, राजकोषीय घाटा से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा है, राजकोषीय घाटा, फिस्कल डेफिसिट, और नया वाला क्या है 6.4 है और ये भी वीवीआई है। और ये क्वेश्चन क्या पूछता है कि नए वाले बजट में राजकोषीय घाटा कितना परसेंट रखने का सरकार का अनुमान है, तो 6.4% सरकार का रखने का अनुमान है राजकोषीय घाटा को। ये बात आप ध्यान में रखिएगा एकदम अच्छे तरीके से। और ये वीवीआई मैंने लगा दिया है। अब अगर आप फॉर्मूला को देखेंगे तो देखो इन्होंने क्या फॉर्मूला किया, राजस्व घाटा को 10 में से 1 किया, 10 में से 1। अब 10 ढूंढते हैं कि 10 कहाँ है, 10 10 10 10 कहाँ है, दिखाओ जरा 10, ये है 10, और एक कहाँ है, एक एक, ये है रेवेन्यू, यानी कि रेवेन्यू का एक्सपेंडिचर में से रेवेन्यू का रिसिप्ट घटा दिए एक पूरा, तो वो क्या बन गया, राजस्व रेवेन्यू डेफिसिट। सिंपल, मैंने क्या कहा था, डेफिसिट एक्सपेंस में से रिसिप्ट घटाओ डेफिसिट निकल जाएगा, और उसके आगे आर लगा दो, हो गया। ठीक है, राजकोषीय घाटा में क्या किया वो भी आपको दिखाता हूं। राजकोषीय घाटा इन्होंने क्या किया, देखो नौ, नौ कहाँ है, नाइन, नाइन टोटल एक्सपेंडिचर, मैंने लिखा था टोटल एक्सपेंडिचर लिखा था ना, deficit equals to expenditure minus income, और फिर मैंने डेफिसिट के आगे फिस्कल लगा दिया था और एक्सपेंडिचर के आगे टोटल लगा दिया था, याद है ना। चलो तो टोटल यहां भी लगा हुआ है, टोटल एक्सपेंडिचर नाइन, देखो नाइन टोटल एक्सपेंडिचर माइनस, मैंने भी माइनस किया, माइनस, माइनस में क्या कर रहा है, एक पांच छह, एक पांच छह, छह कर रहा है। अब मैंने क्या किया वो बताता हूं, मैंने किया आठ, यानी कि टोटल रिसिप्ट माइनस में से बोरोइंग। तो या तो आप इसको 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 जोड़ लो या सबको जोड़ के इसको घटा दो। मेरी बात समझ में आ रहा है? मैं फिर से बताऊं एक बार, ध्यान देना मेरी बात को, ठीक है। या तो आप इसको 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 और इसको जोड़ लो, सबको सबको जोड़ लो, सबको, और सात को माइनस कर दो तो वही बात है। या फिर सात को अगर माइनस नहीं करना है तो आप क्या करें, आप सिर्फ इसको जोड़ दे इतना तक, सात ना जोड़े, बात एक ही है, ठीक है ना। मतलब क्या कि अगर x प्लस, मैं दूसरा कलर ले लेता हूं, x plus y plus z करके माइनस z कर दो, या फिर x प्लस y कर दो, इक्वल टू है ना, दोनों इक्वल टू होगा कि नहीं होगा, लिख के बताओ होगा कि नहीं। <clears throat> x का वैल्यू दो, इसका वैल्यू तीन, इसका वैल्यू एक, तीन दो पाँच एक छः, छः में से एक गया कितना होगा पाँच, और तीन दो पाँच।
ठीक है, तो वही बात यहाँ पे है। तो ध्यान रखिएगा ये दो डेफिसिट के बारे में बात किया था, और भी डेफिसिट है जैसे प्राथमिक घाटा है जिसमें उन्होंने सत्रह में से ग्यारह कर दिया, तो यहाँ पे <clears throat> इंटरेस्ट को जो है ना माइनस कर देंगे तो वहाँ पे ये हो जाएगा। लेकिन एग्जाम में आपका दो ही घाटा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंटली पूछे जाते हैं। तो इस फिगर के साथ मुझे सिर्फ यही दो पॉइंट एग्जाम के लिए बताना था कि राजस्व घाटा कितना है 3.8 परसेंट और राजकोषीय घाटा कितना है तो 6.4 परसेंट नए वाले बजट में। यही दो पॉइंट इस इस आ, आ, पूरे स्लाइड से हमको बताना था, और जो मैंने पीछे बताया इतना मेहनत करके वो आपको समझाना था कि किस तरीके से वो करते हैं और किस तरीके से मैंने उसी तरीके को आपको पहले बताया, फिर मैं यहाँ पे लेकर आया हूँ। और ये नया वाला बजट है, कोई मेरे घर का बजट नहीं है, आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है बाईस तेईस है ना। चलिए, तो ये बात आपको मुझे समझाना था और घाटा भी मैंने समझा दिया, डेफिसिट भी मैंने आपको समझा दिया। अब चलते हैं आगे, यानी कि अब सीधे सीधे बजट की तरफ चले आते हैं। और बजट पे तब से तो बजट पे ही है, क्योंकि जब आ गए हैं तो बजट पे ही है, तो अब सीधे सीधे बजट पे आते हैं। और जो बात मैंने वहाँ पे समझाया था उसी को फिर से एक बार भी समझाऊंगा और बजट की चीज़ों को लेकर के आगे बढ़ेंगे। तो आज के पूरे क्लास को आप बड़े गौर से देखिएगा, बड़े अच्छे तरीके से समझिएगा। सबसे पहले मैंने बताया था कि आम पैसे कहाँ से आते हैं, यानी कि पैसे कहाँ से आते हैं, ये बात मैंने आपको बताया था। तो मैंने आपको कहा कि सबसे ज़्यादा जो पैसा है वो कहाँ से आ रहा है, तो सबसे ज़्यादा पैसा आपके आ रहे हैं, मैं यहाँ पे दिखा दूं ताकि आपको लगे कि हाँ दिखा हुआ दिख दिख जाएगा आपको, ठीक है। देखिए सबसे ज़्यादा पैसे जो आते हैं वो आपके आते हैं, देखिए जीएसटी से कितना पैसा आ रहा है, सोलह पैसा। सोलह पैसा मतलब सोलह परसेंट सबसे ज्यादा पैसा इससे आ रहा है। अब आप बोलेंगे ये कर के रूप में, कर के रूप में मैंने बताया जीएसटी से सबसे ज्यादा आमदनी है, लेकिन उधार तो हम 35 परसेंट ले रहे हैं, यानी कि 100 रुपया में 35 रुपया जो हमारे देश में खर्चा हो रहा है उधार का खर्चा हो रहा है। इनकम यहां पे ध्यान रखिएगा। तो सब पूरे में सबसे ज्यादा इनकम तो हम यानी कि उधार से पैसा ले रहे हैं, तो ये उधार को इनकम तो हम नहीं जोड़ेंगे, उधार को तो हम ले लेते हैं कि खर्चा करना है हमें अपने डेवलपमेंट के लिए, लेकिन इनकम आमदनी जो हमने जनरेट किया वो सबसे ज्यादा कौन से टैक्स से, तो जीएसटी से। और देखो निगम कर 15 परसेंट है और आयकर भी 15 परसेंट है। ये चार बड़े इनकम के स्रोत हैं, निगम कर, आयकर, जीएसटी और उधार, जिसमें हम देख रहे हैं कि जीएसटी से कर के रूप में सबसे ज्यादा पैसा है जो मैंने आपको बताया, और उधार से तो हम 35 परसेंट लेते हैं। तो अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे कि सबसे ज्यादा किस कर से आमदनी है तो जीएसटी, और सबसे ज्यादा किससे आमदनी है और उसमें ऑप्शन में अगर उधार दे दे तो उधार टिक कर लीजिएगा, लेकिन ऑप्शन में उधार देता नहीं है, वो टैक्स का ही कुछ ना कुछ दे देगा आपसे, और टैक्स ही आपको जीएसटी याद रखना पड़ेगा। तो ये हो गया आपके इनकम, यानी कि रुपया का इनकम, ये इनकम की बात हो गई।
अब ये खर्चे की बात है, यहां पर ये खर्चा होगा, तो देखना यह है कि खर्चा कहां से करते हैं, सबसे ज्यादा खर्चा किस मद पे करते हैं। तो जब खर्चे की बात आती है तो वो देखो सबसे ज्यादा ब्याज अदायगी, देखो ब्याज अदायगी में कितना परसेंट खर्चा कर रहे हैं बेटा, 20% खर्चा कर रहे हैं ब्याज देने में 20%, और राज्यों को हिस्सा देने में 17% खर्चा कर रहे हैं, और योजना पे 15% खर्चा कर रहे हैं। ये तीन बड़े खर्चे हैं। फिर से बताओ, ब्याज देने में हम 20% खर्चा करते हैं अपने आमदनी का, और राज्यों को जो देते हैं इनकम बंटवारा होता है उसमें 17% राज्यों को हिस्सा में देते हैं, और 15% में हम स्कीम वगैरह जो चलाते हैं उस पर खर्चा करते हैं। तो सबसे ज़्यादा खर्चा कहाँ है? ब्याज अदायगी में, और ये बात मैंने आपको बता दिया है। तो सबसे ज़्यादा आमदनी क्यों, कौन से टैक्स से? जीएसटी। सबसे ज़्यादा खर्चा कहाँ? ब्याज अदायगी। और ये दोनों बात मैंने आपको अच्छे तरीके से बताया, खूब बढ़िया से समझा समझा करके, अलग अलग कलर में पेंटिंग कर करके, और फिर वहां पे अगर समझ में ना आए तो बड़ा मुश्किल है बेटा, बहुत मुश्किल है, बहुत अच्छे से समझाया है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब अगला पॉइंट है कि हमारा इनकम टैक्स का स्लैब क्या है, जो नए वाले हैं बजट, उसमें कोई चेंजेज नहीं किया गया है। इनकम टैक्स के स्लैब में नए वाले बजट में कोई चेंज नहीं किया गया है, जैसा है वैसे ही है। और वो क्या है वो जरा एक बार देखें तो वो कुछ ऐसा है कि अढ़ाई लाख तक आपको कोई पैसा नहीं देना पड़ेगा, अढ़ाई से पाँच तक पाँच परसेंट है, पाँच से साढ़े सात दस परसेंट है, नए वाला है, इसको आप देखिएगा, पाँच से सात सॉरी पाँच से साढ़े सात दस परसेंट है, अढ़ाई ढाई लाख का एक स्लॉट बना दिया है। इसको याद रखने के लिए बड़ा सिंपल है, क्या ढाई ढाई लाख का स्लॉट बना दिया, ढाई ढाई लाख का, देखो ढाई लाख तक एग्जेम्प्ट है, जीरो है, फिर ढाई से पाँच, पाँच परसेंट है, पाँच परसेंट, ठीक है, ढाई से साढ़े सात दस परसेंट है, साढ़े सात से दस पंद्रह परसेंट है, दस से साढ़े बारह बीस परसेंट है, साढ़े बारह से पंद्रह पच्चीस परसेंट है, और पंद्रह से ऊपर तीस परसेंट है। तो इस इस स्लैब को आप थोड़ा सा याद रखिएगा, जहां मुख्य रूप से आपसे क्वेश्चन यहां पे पूछे जाते हैं, यानी पहला स्लैब से कि कितने तक की आमदनी में छूट है, तो अढ़ाई लाख तक की, और 15 परसेंट से ऊपर की आमदनी यानी 15 लाख से ऊपर की आमदनी पे कितने परसेंट टैक्स है, तो 30 परसेंट टैक्स है, ठीक है। ये बात आप अच्छे तरीके से समझ लीजिए, ये क्वेश्चन एग्जाम में कभी-कभी बन जाता है। तो ढाई ढाई लाख का पूरा का पूरा एक आ, क्या बोलते हैं रीजनिंग लगा दीजिए, ढाई ढाई का, ढाई ढाई का, ढाई ढाई का, अब पंद्रह तक पहुंच जाइए। दो से आ, क्या बोलते हैं अढ़ाई जीरो, अढ़ाई से पाँच, पाँच परसेंट है ना, और यहाँ भी पाँच पाँच कर दीजिए, देखो यहाँ पाँच, यहाँ पाँच, यहाँ पाँच, यहाँ पाँच, याद रखने के लिए बता रहा हूँ, यहाँ पाँच, ठीक है, और यहाँ ढाई ढाई, ठीक है ना। चलिए तो दो से जीरो से अढ़ाई जीरो, ठीक है, अढ़ाई से पाँच पाँच परसेंट, पाँच से साढ़े सात दस परसेंट, साढ़े सात से दस पंद्रह परसेंट, दस से साढ़े बारह बीस परसेंट, साढ़े बारह से पंद्रह तीस परसेंट, एबव पंद्रह तीस परसेंट, ठीक है। चलो यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान आप देंगे। आगे चलते हैं हम लोग बजट में और क्या क्या घोषणाएं हुई हैं, क्या क्या चीजें हुई हैं, उसके बारे में हम देखते हैं। चलिए, आज़ादी का अमृत महोत्सव नाम सुना होगा, आज़ादी का अमृत महोत्सव जो प्रधानमंत्री जो है ना अभी आज़ादी के अमृत महोत्सव मना रहे हैं, और उनका ये कहना है कि पचहत्तरवें साल के आबादी से इंडिया एट द रेट 75 से लेकर के इंडिया एट द रेट 100 तक, यानी कि पचहत्तरवें साल से लेकर के आज़ादी के और सौवें साल के बीच में जो इंडिया का क्या डेवलपमेंट है, क्या रूपरेखा है, उसका एक पूरा का पूरा कहानी कहने की कोशिश किया है और इसको अमृत महोत्सव के रूप में इन्होंने डिफाइन किया है। और ये 25 साल को अमृत काल कहा है। ये जो पूरा का पूरा आ, काम चलेगा वो आज़ादी के अमृत महोत्सव नाम दिया है और ये जो 25 साल का ड्यूरेशन है इसको अमृत काल कहा है प्रधानमंत्री ने कि ये इस समय हमको बहुत तेज़ी से आगे बढ़ना है 25 साल के बीच को, ठीक है। चलिए, तो उस आज़ादी के अमृत महोत्सव के अमृत काल में, आज़ादी के अमृत महोत्सव के अमृत काल में हाँ क्या क्या किया गया है नए वाले बजट में वो देखते हैं। चार प्राथमिकताएं दी गई हैं, पीएम गति शक्ति, समावेशी विकास, उत्पादकता की वृद्धि, निवेश, निवेश का वित्तपोषण, ये चार इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। उत्पादकता, वृद्धि, निवेश, सूर्योदय का अवसर, सूर्योदय मतलब सनराइज अपॉर्चुनिटी, आप आगे बढ़ने का अपॉर्चुनिटी है, energy transition and climate action, जलवायु पे कार्रवाई की बात भी यहाँ पे किया गया है, ठीक है ना, यानी कि जलवायु को सही करने के लिए। तो चार प्रमुख प्राथमिकता है, ये क्वेश्चन एग्जाम का बन सकता है, मैं फिर से बताऊं। पहला है पीएम गति शक्ति, दूसरा इंक्लूसिव डेवलपमेंट, तीसरा प्रोडक्टिविटी, एनर्जी और ट्रांजिशन वगैरह ये सब, और क्लाइमेट चेंज वगैरह, और चौथा है फाइनेंस ऑन इन्वेस्टिंग, ये चौथा है। चार हो गया। अब आगे बढ़ते हैं, एक एक करके थोड़ा सा फीचर्स के ऊपर हम लोग बात करते हैं कि क्या-क्या फीचर्स है इस बजट का, ठीक है। चलिए, हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है, मैं आगे बढ़ता हुआ चलता हूं। पीएम गति शक्ति के अंतर्गत सात इंजन की बात की गई है और ये वीवीआई है, एग्जाम का क्वेश्चन पूछेगा, याद रखिएगा। सबसे पहले तो पीएम गति शक्ति पूछ देगा और ये क्वेश्चन पूछ देगा कि पीएम गति शक्ति के अंतर्गत कितने इंजन की बात की गई है, तो सात इंजन की बात की गई है। और वो इंजन कौन कौन सा है? Road, road, railway, airport, ports, mass transport, ठीक है, वाटरवेज और लॉजिस्टिक इंफ्रास्ट्रक्चर। सात इंजन हो गया ना, सात इंजन की बात की है, ठीक है ना। सड़क, रेलवे, हवाई अड्डे, बंदरगाह, जन परिपथ, जन परिवहन, ठीक है ना, जिसमें यहाँ पे आ जाएंगे आपको रेलवे सबसे इंपॉर्टेंटली, ठीक है, जलमार्ग और लॉजिस्टिक अवसंरचना यानी कि लॉजिस्टिक इंफ्रास्ट्रक्चर, ये सात इंजन है, ठीक है, जिसमें वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाने की बात की गई है। तो ये तो एक तरीके का लुभावना, ठीक है, चलो कोई बात नहीं, हम कर लेंगे। एग्जाम का क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। पहला तो क्वेश्चन मैंने बताया कि यहाँ से बन सकता है, कितने इंजन की बात की गई, तो सात इंजन की। दूसरा क्वेश्चन बताया कितने किलोमीटर को कंप्लीट करने की बात की गई बाईस तेईस तक, तो पच्चीस हजार किलोमीटर नेशनल हाईवे जो सड़क है, मास ट्रांसपोर्टेशन के अंतर्गत सड़क की बात कर सकते हैं यहाँ पे, सॉरी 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 यहाँ पे रेलवे यहाँ पे आ जाएगा, सॉरी, ठीक है, सड़क इसके अंतर्गत पच्चीस हजार नेशनल हाईवे, पच्चीस हजार किलोमीटर नेशनल हाईवे की बात की गई है कि हम बना देंगे, ये बात है। और चार लॉजिस्टिक पार्क की बात की गई है पीपी मॉडल से, जो कि 2020, 22, 23 तक बात की गई है बनाने की या इसके ऊपर में काम करने की। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछेगा कितने किलोमीटर नेशनल हाईवे बनाने का योजना रखा गया है, तो पच्चीस हजार किलोमीटर नेशनल हाईवे। और कितने लॉजिस्टिक पार्क बनाने का, तो चार लॉजिस्टिक पार्क बनाने का। तो ये दो क्वेश्चन एग्जाम में मुझे सीधे सीधे दिख रहे हैं, इसलिए मैंने इसे सीधे सीधे आपका रख लिया है। और पहला क्वेश्चन मुझे सेवन इंजन वाला दिख रहा है, तो ये भी मैंने सीधे सीधे रख लिया है, ठीक है। हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है, परेशान नहीं होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्या कह रहा है, ठीक है, आगे कह रहा है कि जो कवच है, कवच के जो पूरा का पूरा कहानी है उसको बढ़ाया जाएगा, ठीक है ना। कवच के पूरा जो री ए, क्या बोलते हैं एरिया है उसको बढ़ाया जाएगा। तो ये कवच है क्या, सबसे पहले तो कवच क्या है ये बात आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकता है, कवच क्या है। तो कवच दरअसल ट्रेन एक्सीडेंट ना हो या जीरो एक्सीडेंट के लिए एक टेक्नोलॉजी है जो पूर्णतः भारतीय टेक्नोलॉजी है और इसका यूज रेलवे पहले से कर रहा है कि एक्सीडेंट ना हो। अब क्या करना है कि इसके यूज को बढ़ाना है, यानी कि इसके नेटवर्क को बढ़ाना है। कितने किलोमीटर तक, तो 2000 किलोमीटर तक के नेटवर्क को इसको बढ़ा देना है। अभी 2022-23 तक 2000 किलोमीटर तक रेलवे में कवच को लगा देना है। कवच नाम का एक इक्विपमेंट या क्या बोलते हैं वो जो प्रोडक्ट बना है जो कि रेलवे को धक्का यानी कि रेलवे के एक्सीडेंट से बचाएगा, उसको लगा देना है कवच को। और यह है क्या, मैंने इसको लिखा है कि यह एक टक्कर रोधी उपकरण है, एक उपकरण है। यह एक मेड इन इंडिया तकनीक है जिसे भारतीय रेलवे को शून्य दुर्घटना के लक्ष्य को प्राप्त करने में मदद करने के लिए डिजाइन किया है, यानी कि इससे दुर्घटना भारत में नहीं होगा इस उपकरण के द्वारा। कवच यही उपकरण है जो अभी 2000 किलोमीटर में इसको लगाने के लिए बात की गई है, इसका विस्तार करने की बात की है। तो कवच क्या है, रेलवे के दुर्घटना से बचाने के लिए एक उपकरण है जो पूर्णतः भारतीय रूप से डिजाइन किया गया है। चलिए ठीक है, एक अगला वन स्टेशन वन प्रोडक्ट, हर स्टेशन पे एक प्रोडक्ट का डेवलपमेंट और उसके बारे में परिचय, उसको फैलाया जाएगा, उसका ऐड किया जाएगा, मार्केटिंग किया जाएगा, ताकि लोगों में एक रुझान हो कि उस स्टेशन से हमें ये चीज़ खरीदना है, और उससे क्या होगा कि उस जगह की स्थानीय बिक्री बढ़ेगी और उससे इकोनॉमी में हमारा योगदान होगा। तो वन स्टेशन वन प्रोडक्ट, ठीक है। जैसे पटना जाओगे तो लिट्टी को बढ़ावा दिया जा सकता है, या फिर वहाँ पे आपको लीची को बढ़ावा दिया जा सकता है, या वहाँ पे मखाना को बढ़ावा दिया जा सकता है, या फिर वहाँ पे आ, क्या बोलते हैं मधुबनी पेंटिंग को बढ़ाया बढ़ावा दिया जा सकता है। तो ये बिहार से जुड़े हुए कुछ ऐसे प्रोडक्ट हैं जो कि जीआई टैग में भी है और वहाँ के कुछ स्पेशल प्रोडक्ट है, तो अलग अलग स्टेशन पे इसको ऐसा किया जा सकता है। उसी तरीके से अलग अलग जगहों पे जाएंगे तो अलग अलग, कहीं टेराकोटा होगा, कहीं पे लाठी होगी, ला होगा, कहीं पे पीतल होगा, है ना, कहीं पे सोने चांदी की बात की जाएगी, कहीं पे कोई चिकनकारी कपड़े की बात की जाएगी, कहीं पे फुलकारी की बात की जाएगी जो पंजाब में, तो ये सारी बातें की जाएगी अलग अलग जगहों पे। चलिए ठीक है, 400 नया वंदे भारत ट्रेन चलाया जाएगा, 400 नया वंदे भारत ट्रेन, ये भी एग्जाम का क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, वीवीआई बनेगा, कवच वीवीआई बनेगा, ठीक है, मैंने पहले भी लिखा और ये भी वीवीआई बनेगा, ठीक है ना। चलिए आगे, तो 400 नया वंदे भारत, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछ देगा कितने नया रेलवे वंदे भारत की बात की गई, 400। और वन स्टेशन वन प्रोडक्ट तो मुझे लगता है कि क्वेश्चन पूछेगा क्योंकि ये रेलवे के लिए, के लिए लेकर के बात की गई है। कवच की बात की गई है, एंटी कॉलिशन डिवाइस है, एसीडी है। चलिए ठीक है, आगे बात करते हैं हम लोग। अगला क्या है आपके बजट में जो गवर्नमेंट ने आपको दिया है। एग्रीकल्चर में देखते हैं कि क्या-क्या गवर्नमेंट ने आपको दिया है एग्रीकल्चर में, ठीक है ना। एग्रीकल्चर में सबसे पहले दिया है कि रासायनिक मुक्त प्राकृतिक खेती का को बढ़ावा दिया जाएगा, यानी कि जो केमिकल फ्री नेचुरल फार्मिंग है उसको बढ़ावा दिया जाएगा। और ये कहाँ बढ़ावा दिया जाएगा, ये क्वेश्चन एग्जाम का बनेगा। तो ये बढ़ावा दिया जाएगा गंगा के आसपास के इलाकों में, ठीक है, गंगा के 5 किलोमीटर के रेडियस में, गंगा के 5 किलोमीटर के आसपास के जितने भी इलाका है वहां पे ऑर्गेनिक फार्मिंग को बढ़ावा दिया जाएगा। ये बात नए वाले बजट में किया गया है, लिखा हुआ है कि बढ़ावा देना गंगा के समीप के किसानों की भूमि, 5 किलोमीटर भी लिखा हुआ है, 5 किलोमीटर आप बजट पढ़ेंगे तो वहां दिख जाएगा। तो ध्यान रखिएगा, गंगा के आसपास 5 किलोमीटर के इलाकों में जितना भी किसान है उसके खेतों में ऑर्गेनिक फार्मिंग को बढ़ावा देने के लिए काम किया जाएगा। एक दूसरा है बाजरा का ब्रांडिंग किया जाएगा, बाजरा का, मिलेट का, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, मुझे लगता है ये एग्जाम में क्वेश्चन बन रहा है इस बार कि नए वाले बजट में किस प्रोडक्ट पे सबसे ज़्यादा जोर दिया गया, तो बाजरा पे। बाजरा स्पेशली लिखा हुआ है बाजरा, और इसकी ब्रांडिंग की जाएगी, इसकी मार्केटिंग की जाएगी, इस प्रोडक्ट की बहुत सारी बातें की जाएगी। तो बाजरा के उत्पाद के बहुत सारी बातें यहाँ पे की गई है और किसान ड्रोन की भी बात की गई है, लेकिन बाजरा यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। अब चलते हैं कि कुछ जो रिवर को जोड़ने का प्रोजेक्ट है उसमें केन बेतवा लिंक, और ये क्वेश्चन जानते हैं एग्जाम में पहले कई बार बन चुका है केन बेतवा लिंक। तो केन बेतवा लिंक में बन चुका है, तो दूसरा भी रिवर्स की बात की गई है जोड़ने की आपके नए वाले बजट में, तो उसको देख लेते हैं दूसरा कौन सा रिवर है।
जब दूसरे रिवर की बात करते हैं जो नए बजट में आपको जोड़ने की बात की गई है, केन बेतवा तो एग्जाम में क्वेश्चन कई बार पूछ चुका है, ठीक है। और इससे क्या क्या होगा ये बात भी हम यहाँ पे बता दिया है कि यहाँ पे चलो सिंचाई का भी मिलेगा। देखो जब भी दो नदी जुड़ा जाता है तो सिंचाई की बात होगी, पेयजल की बात होगी, उसके बाद फिर वहाँ पे बिजली उत्पादन की बात होगी, सब होगा, ठीक है। बाढ़ को रोकने की बात होगी, ये सारा चीज़ यहाँ पे ऑटोमेटिक इंक्लूड हो जाता है उसके उद्देश्य और उसके परियोजना में जो निहित ऑब्जेक्टिव है उसमें। पॉइंट यहाँ पर यह है कि केन बेतवा लिंक से एग्जाम का क्वेश्चन पूछ चुका है कई बारी, तो अब आगे हो सकता है चूंकि बजट में यहाँ पे चीज़ों को लिख दिया गया है तो ये आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि आगे कौन कौन से ऐसे नदी के ऊपर में बनाया जाएगा या कौन कौन से नदी को जोड़ा जाएगा। तो वहाँ पे मैंने यहाँ पे लिखा है, इसको जरा गौर से देखिएगा। दमन गंगा पिंजाल नदी, तापी नर्मदा, गोदावरी कृष्णा को जोड़ना, कृष्णा पेन्नार को जोड़ना, पेन्नार कावेरी को जोड़ना, ये हो गया है। यानी कि अगर हम यहां पे ऐसे करें तो ये तापी है और इसके ठीक ऊपर में नर्मदा है, इसको जोड़ देगा, ठीक है। यहाँ पे गोदावरी, ये गोदावरी है, आप जानते हैं कि ये गोदावरी है, ये कृष्णा है, ठीक है। उसके बाद क्या है, कृष्णा के बाद यहाँ नीचे पे पेनार है, यहीं पे पालार है और उसके बाद यहाँ पे है नर्मदा। तो ये गोदावरी से इसको जोड़ देगा कृष्णा को, कृष्णा से पेन्नार को जोड़ देगा और पेन्नार से नर्मदा को जोड़ देगा। ये भी लिंकिंग है, यानी गोदावरी से कृष्णा, कृष्णा से पेनार, पेनार से नर्मदा। इस तरीके से आप याद इसको रख सकते हैं बड़ा आसानी से। और ये तापी, सॉरी ये नर्मदा और ये तापी, ठीक है। तो ये बात ध्यान में आप रखिएगा, ये लिंकिंग है नर्मदा और तापी का, ये लिंकिंग है गोदावरी कृष्णा का, कृष्णा पेनार का और पेनार और नर्मदा का। पेनार के पास ही पालार भी एक नदी है, पक्का। तो इसको रट्टा मारने की जरूरत नहीं है, रट्टा अगर आपको मारना है तो बस यही पर शायद दमन गंगा और पिंजाल आपसे क्वेश्चन अलग तरीके का ये नदी है जिसको मैंने भी नहीं सुना है, तो वो अलग नदी है, तो यहाँ पे क्वेश्चन एग्जाम का पूछ सकता है। लेकिन ये पूछेगा तो यहाँ पे छूटना नहीं चाहिए, क्योंकि आपने ज्योग्राफी अच्छे से पढ़ लिया है और मैंने आपको पढ़ाया कि किस तरीके से गोदावरी पश्चिम से पूर्व की तरफ बहती है, कृष्णा पश्चिम से पूर्व की तरफ बहती है, नर्मदा पश्चिम से पूर्व की तरफ बहती है। ये सारी बातें मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं। आगे बढ़े तो रिवर लिंकिंग का जो पूरा का पूरा परियोजना है ये आपको याद हो गया होगा, क्योंकि केन बेतवा तो कई बार क्वेश्चन एग्जाम में पूछ चुका है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं कि शिक्षा के लिए उन्होंने क्या किया, यानी कि एजुकेशन पे क्या क्या खर्चा कहाँ कहाँ किया है। तो उन्होंने कहा कि पीएम ई विद्या जो कि प्रोजेक्ट है या योजना है, प्रोजेक्ट कह लीजिए या योजना जो भी आप जानते हैं योजना है, इसके अंतर्गत वन टीवी चैनल प्रोग्राम जो है ना हर सब्जेक्ट के लिए होगा और 200 टीवी चैनल को खोलने की बात की गई, यानी कि पहले 12 टीवी चैनल था, अब 200 टीवी चैनल को बढ़ाने की बात की गई। PM e Vidya one one class one TV channel, एक क्लास के लिए एक टीवी चैनल की बात की गई है। पहले 12 टीवी चैनल थे, अब 200 टीवी चैनल को बनाने की बात की गई है।
ठीक है, शिक्षा के अंतर्गत। डिजिटल यूनिवर्सिटी की स्थापना करने की बात की गई है, डिजिटल यूनिवर्सिटी की स्थापना की, ठीक है, शिक्षा हो गया। कौशल विकास को लेकर के ऑनलाइन प्रशिक्षण को बढ़ावा देने की बात की गई है, ठीक है ना, तो ये एक बात ध्यान रखिएगा। और ड्रोन शक्ति, जिसमें स्टार्टअप फॉर ड्रोन सर्विसेज, तो ड्रोन सर्विसेज के लिए स्टार्टअप को फंडिंग किया जाएगा और स्टार्टअप को बनाया जाएगा, स्टार्टअप किया जाएगा, उसके लिए फंडिंग भी किया जाएगा, उसके लिए डिजाइन, उसके लिए जितने भी नीति होंगे सब बनाया जाएगा ड्रोन के लिए, क्योंकि ड्रोन जानते हैं कितना ज़्यादा अभी फेमस हो रहा है अपने देश में, ठीक है ना। तो ड्रोन शक्ति, ड्रोन के स्टार्टअप के लिए ड्रोन शक्ति जैसी योजना है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। और स्किल डेवलपमेंट के लिए भी एक योजना है जिसका नाम है स्टैक ई पोर्टल, यानी कि देश स्टैक ई पोर्टल इस योजना का नाम है, देश digital ecosystem for skilling and livelihood, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो ये बात भी आप याद रखेंगे स्किल के लिए, ठीक है, और डिजिटल यूनिवर्सिटी शिक्षा के लिए, और 200 टीवी चैनल तो जरूर याद रखना। और योजना है पीएम ई विद्या, ठीक है। आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। हेल्थ के लिए क्या किया है हमारे आ, सरकार ने, वो एक बार देखते हैं। तो हेल्थ के लिए जब देखते हैं तो मिशन शक्ति, मिशन वात्सल्य, सक्षम आंगनबाड़ी और पोषण 2.0 ये सब एक साथ शुरू किए हैं। तो जिसमें मिशन शक्ति में हम क्या देखते हैं कि जो सेल्फ हेल्प ग्रुप है, सेल्फ हेल्प ग्रुप, महिलाओं का सेल्फ हेल्प जो पूरा का पूरा ग्रुप है, उसको सशक्त बनाने के लिए स्वयं सहायता मिशन है ये, ठीक है। मिशन शक्ति किसके लिए है? महिलाओं के, महिलाओं के लिए है, ठीक है। हालांकि ये सारे महिलाओं के लिए ही है, है ना। मिशन वात्सल्य किस लिए है? वैसे महिला जो कोविड में अपने हस्बैंड को खो चुके हैं उसके लिए मिशन वात्सल्य, कोविड विडो, ठीक है। सक्षम आंगनबाड़ी क्या है? तो नए जनरेशन यानी कि नई प्रकार के इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ जो आंगनबाड़ी बनाई जाएगी उसको सक्षम आंगनबाड़ी, और कहा यह गया है कि 2 लाख आंगनबाड़ी को हम सक्षम आंगनबाड़ी में परिणत करेंगे, चेंज करेंगे। तो सक्षम आंगनबाड़ी में जो 2 लाख आंगनबाड़ी को आप चेंज करेंगे, यहाँ पे 2 लाख लिखा हुआ है, तो इसका मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है कि नया तरह के एकदम बिल्कुल नई इंफ्रास्ट्रक्चर, बेहतर आधारभूत संरचना, एकदम अच्छे इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाया जाएगा, नए इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाया जाएगा सक्षम आंगनबाड़ी में। और पोषण 2.0 में क्या कह रहा है कि जो मैटरनल न्यूट्रिशन है, यानी कि जो माँ बनने के, माँ जो होती है, माँ फीडिंग माँ हो या प्रेग्नेंट माँ हो, मैटरनल न्यूट्रिशन, इन्फेंट यानी बच्चा, और जो यंग चाइल्ड है जो कि एक महीना दो महीना, इन्फेंट का मतलब होता है एक महीना दो महीना का बच्चा, यंग का मतलब है एक साल दो साल, तो जो यंग चाइल्ड है उसके फीडिंग और उसको लेकर के बात की गई पोषण 2.0 में। तो फिर से बताऊं कि तीन प्रकार की योजना खास करके तीनों महिलाओं को लेकर के है, ये महिलाओं को लेकर के योजना है और इसलिए मैंने इसे यहाँ पे रखा है ताकि आपके एग्जाम का क्वेश्चन बने। एक है मिशन शक्ति जो सेल्फ हेल्प ग्रुप के लिए है और उसको और सशक्त बनाने के लिए, एक है मिशन वात्सल्य जो विधवा महिला है, कोविड में विधवा हो गई है उसके लिए। और एक है सक्षम आंगनबाड़ी, जो आंगनबाड़ी नए नए आंगनबाड़ी केंद्र और उसके इंफ्रास्ट्रक्चर पे ध्यान दिया जाएगा और दो लाख आंगनबाड़ियों को सक्षम आंगनबाड़ी बनाया जाएगा उसके इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करके। और एक है पोषण 2.0 जिसमें मातृत्व पोषण, बच्चे के पोषण, सबके पोषण के ऊपर में बात यहाँ पे किया गया है, उसको लेकर के योजना बनाई गई है। तो ये बात है आपके हेल्थ के लिए रूप में भारत सरकार का। तो हम लोग बात कर रहे थे हर घर नल जल से, तो हर घर नल जल की योजना की बात की गई है आपके नए वाले बजट में, जो कि आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, ठीक है ना, हर घर नल जल की, जिसमें 3.8 करोड़ हाउस होल्ड को कवर किया जाएगा 2022-23 तक। 3.8 करोड़ हाउस होल्ड को, हाउस होल्ड यानी कि घर को, ठीक है, यहाँ पे नल का जल पहुंचाया जाएगा पूरे भारत में। टारगेट है 2022-23, ठीक है। चलिए आगे, पीएम आवास योजना, जिसको पहले इंदिरा आवास योजना कहा जाता था, आजकल पीएम आवास योजना है। इसके तहत 80 लाख घरों को बनाया जाएगा 2022-23 में, 80 लाख घरों को। उसके बाद है PM Devine, D E V I N E, इसका मतलब क्या होता है पता है? Development initiative for north eastern region, यानी कि ये कह रहा है कि पीएम डिवाइन के अंतर्गत नॉर्थ ईस्ट के स्टेट में जो इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग है और जो सोशल डेवलपमेंट है उसके लिए फंडिंग किया जाएगा। वही बात मैंने यहाँ पे लिखा, to to fund infrastructure and social development based on field need of the north east, ठीक है ना। यानी कि पीएम डिवाइन के अंतर्गत क्या किया जाएगा, जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है और सोशल डेवलपमेंट है इसके ऊपर में फंडिंग की जाएगी, ठीक है। Aspirational block programme, aspirational block programme के बारे में बात कर रहे हैं तो ये होगा for development of lagging blocks and aspirational districts, यानी कि वैसे ब्लॉक वैसे ब्लॉक जो पिछड़ा रह गया है जिले में उसको डेवलप किया जाएगा, उसके ऊपर विकास किया जाएगा वैसे ब्लॉक के पूरे के एरिया को, ठीक है। चलिए, vibrant village programme, vibrant village programme का मतलब ये होता है कि वैसा गांव जो कि सीमावर्ती गांव है लेकिन उसका डेवलपमेंट नहीं हो पाया है या डेवलपमेंट से वंचित है, वहां पे वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम के तहत उसको डेवलप किया जाएगा। वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम के तहत सीमावर्ती गांव को, ठीक है। Digital banking by post offices, यानी कि पोस्ट ऑफिस जो है ना वो 100% कोर बैंकिंग में कन्वर्जन किया जाएगा पोस्ट ऑफिसों को 100%। तो ये यहाँ पे पोस्ट ऑफिस को बैंक में कन्वर्जन करने का एक प्रोग्राम है। उसके बाद है डिजिटल पेमेंट, इसके लिए 75, यहाँ देखो 75 डिजिटल बैंकिंग यूनिट खोले जाएंगे 75 डिस्ट्रिक्ट में हिंदुस्तान के। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट प्रोग्राम है जो कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इसका आपको हिंदी भी मिल जाएगा, यहाँ पे देखो हिंदी लिखा हुआ है हमने, है ना, हर घर नल से जल, इसके बारे में हम लोगों ने बात कर लिया है कि 3.8 करोड़ घरों में नल का जल दिया जाएगा, 80 लाख घरों में पीएम आवास योजना के तहत, ठीक है। उत्तर पूर्व में जरूरतों के आधार पर बुनियादी सुविधाओं का को पैसा दिया जाएगा, ब्लॉक जो पिछड़ा रह गया है उस ब्लॉक के डेवलपमेंट किया जाएगा, वैसे गांव जो कि सीमावर्ती है उसका डेवलपमेंट नहीं हुआ है तो उसको डेवलप किया जाएगा, ठीक है। डाकघरों में को में बैंकिंग सुविधा में कन्वर्जन किया जाएगा और डिजिटल भुगतान में पचहत्तर जिलों में पचहत्तर बैंकिंग इकाइयां स्थापित की जाएगी। ये पॉइंट आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है कि प्रमुख योजनाओं में जो आवंटन है हम उसके बारे में बात करते हैं कि प्रमुख योजनाओं में किस तरीके के आवंटन है। तो आप देखिएगा कि इस आवंटन में अभी भी देखिए मनरेगा में तिहत्तर हजार करोड़ का आवंटन है मनरेगा में, कितना इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और एग्जाम का क्वेश्चन यहां से आता है। उसके बाद आप देखिएगा जल जीवन मिशन, जो जल जीवन है नल जल वाला में साठ हजार करोड़ का योगदान है, यहां पर देखिएगा। उसके बाद आप देखते हैं क्या, प्रधानमंत्री किसान, जिसमें प्रधानमंत्री किसान का जो है पीएम किसान, जिसमें दो दो हजार रुपया दिया जाता है छः हजार छः हजार वर्ष में, वो अड़सठ हजार करोड़ उसमें आ, आ, क्या बोलते हैं योजना में फंडिंग की जाएगी। आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना के में चौंसठ सौ करोड़ फंडिंग की जाएगी। प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना में दस हजार करोड़ फंडिंग की जाएगी। आवास योजना में जिसके तहत अस्सी लाख घर बनने हैं, आवास योजना में अड़तालीस हजार क्या बोलते हैं करोड़ रुपया फंडिंग की जाएगी। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन में सैंतीस हजार आठ सौ करोड़ फंडिंग की जाएगी। शिक्षा मिशन में उनचालीस हजार पाँच सौ तिरपन फंडिंग की जाएगी, जिसमें हम लोगों ने बात किया था यूनिवर्सिटी यानी कि डिजिटल यूनिवर्सिटी की बात किया था यहाँ पे, और फिर दो सौ टीवी चैनल खोलने की बात किया था। ग्राम सड़क योजना में उन्नीस हजार करोड़, ये जितना भी है ना सब हजार करोड़ में है, इसके बाद ध्यान रखिएगा इसमें फंडिंग की जाएगी, ठीक है ना, समझ में आ गया। चलिए तो इसको आप एक बार रट्टा, चाहे इसको एक बार ध्यान में जरूर रखेंगे, यहां से क्वेश्चन एग्जाम में एक बार बनता जरूर है। अब यहां पे एक पॉइंट है जिसको हम यहाँ पे आपको दिखना चाहते हैं और बताना चाहते हैं कि जो मिनिस्ट्री वाइज एलोकेशन है इसको भी आप ध्यान में रखेंगे, मिनिस्ट्री वाइज एलोकेशन। तो यहाँ पे देखते हैं सबसे पहले रेलवे मिनिस्ट्री में एग्जाम का क्वेश्चन पूछ लेता है कितना, एक लाख चालीस हजार तीन सौ सड़सठ करोड़ रुपया, ये जितना भी रुपया है ये करोड़ में है, ठीक है ना, करोड़ में, ये बात आप ध्यान में रखिएगा। तो रेलवे के लिए एक लाख चालीस हजार तीन सौ सड़सठ, थ्री सिक्सटी सेवन करोड़ रुपीस का फंडिंग किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे में। जब आप मिनिस्ट्री वाइज एलोकेशन की बात करते हैं तो मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन में देखिए एक लाख पाँच हजार की बात की गई है। Ministry of chemical and fertiliser एक लाख सात हजार, ministry of agriculture and farmer में एक लाख बत्तीस हजार, मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट में एक लाख अड़तीस हजार, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स जो अलग तरीके की योजनाओं में खर्च की जाएगी एक लाख पचासी हजार, रोड ट्रांसपोर्ट में एक लाख निन्यानवे हजार। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट है जिसको आप देख, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में देखो कितना पैसा खर्चा कर रहा है, पांच लाख पच्चीस हजार एक सौ छियासठ रुपया।
पंद्रह करोड़ रुपीस, करोड़ में, ठीक है ना। तो ये बात आप अच्छे तरीके से ध्यान रखिएगा। और जिसमें आप देख रहे हैं कि सबसे ज्यादा मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को ही दिया गया है पैसा। तो अगर ऐसे भी क्वेश्चन पूछे कि सबसे ज्यादा किस मिनिस्ट्री को पैसा दिया गया है, तो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को। और रेलवे मिनिस्ट्री को कितना है, तो एक चालीस तीन सौ थ्री सिक्सटी सेवन, एक चालीस भी आप याद रखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। तो ये हमारा कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट था मिनिस्ट्री वाइज एलोकेशन। और वहां पे हमने देखा आपको आ, क्या बोलते हैं एरिया वाइज एलोकेशन, जिसमें मनरेगा की बात कर ली हम लोगों ने, स्वास्थ्य की बात कर ली, शिक्षा की बात कर ली, यहाँ पे क्या क्या एलोकेशन है, जिसमें आपने देखा कि मनरेगा में सबसे ज़्यादा है, ठीक है ना। चलिए, तो ये कुछ हमारा बजट का पॉइंट था। हाँ, ये बात देख लीजिए, भारत का आर्थिक विकास दर 9.2% रहने का अनुमान है, ऐसा कहा गया है नए वाले बजट में। तो ये था थोड़ा सा बजट का कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि हम समराइज तरीके से आप तक रखे हैं। और इससे पहले हम लोगों ने बजट के बारे में बहुत सारी बातें किया है, जिसमें हमने कंसेप्ट के बारे में बात किया, डेफिसिट के बारे में बात किया, नए वाले बजट के हिसाब से अपनी बातों को आपको बताया, और फिर राजकोषीय घाटा और राजस्व घाटा कितना परसेंट रहने का अनुमान है वो आप तक हमने बताया, चूंकि एग्जाम का यह क्वेश्चन बन जाता है। तो इस वीडियो को अच्छे तरीके से पूरा देखिएगा, यहां से आपके एग्जाम के क्वेश्चन जरूर बनेंगे, एकदम बनेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है आज का। तो thank you, thank you very much.